This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार शाहरुख खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है chennai express। तो दोस्तों अगर आप भी शाहरुख खान की फ़ैन हो और अगर आप chennai express movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। chennai express के सोनू रोहित की सेठी के द्वारा निर्देशित और यूटीवी मोशन पिक्चर्स और रेड चिलीज की इंटरटेनमेंट की द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इसमें सहायक भूमिकाओं में निकितिन धीर की सत्यराज कमीने कौशल और लिंक की टंडन के साथ शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण है। यह फिल्म राहुल मिठाई वाला के इर्द गिर्द घूमती है जो गलती से इसी नाम की ट्रेन में सवार हो जाता है और एक स्थानीय के डॉन की बेटी के साथ मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा करता है। खान और की बेटी के लिए ही चले जाते हैं। कुछ मान को खान और सेठी के बीच पहला नियोजित सहयोगी अंगूर उन्नीस सौ बिरासी का रीमेक था। इसके बजाय chennai express की स्क्रिप्ट, जिसे शुरू में खान के लिए एक बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था, को चुना गया था कि एक वैवाहिक रोमांस के रूप में आधारित कि इस फिल्म का मूल शीर्षक रेडी स्टेडी पोथा फिल्मांकन अक्टूबर 2012 में महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ और मई 2013 तक पूरा हो गया। फिल्म का एक बड़ा हिस्सा ऊटी में शूट किया गया था, जिसके लिए वाई और रामोजी फिल्म की सिटी में भी सेट बनाए गए थे। chennai express के लिए साउंड ट्रैक की विशाल शेखर के द्वारा रचित था, जिसकी पृष्ठभूमि स्कोर अमर मोहिली मोहिली की द्वारा बनाई गई थी। स्वदेश 2004 स्वदेश 2004 की और के बाद खान के साथ अपनी पहली सक्रिय परियोजना को चिह्नित करते हुए यूटीवी मोशन पिक्चर्स की निर्माता और वितरक के रूप में बोर्ड पर आए। chennai express की विदेशी बाजारों में 8 अगस्त 2013 को और एक दिन बाद भारत में नाटकीय रूप से जारी किया गया था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और इसने भारत और विदेशों में बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। घरेलू स्तर पर एक मिलियन का शुद्ध संग्रह करने वाली सबसे तेज फिल्म बन गई। फिल्म ने तीन इडियट्स 2009 को पीछे छोड़ दिया और उस समय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। यह अब तक की इक्कीसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। उनसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में chennai express को सर्वश्रेष्ठ फिल्म की निर्देशन शेट्टी की अभिनेता खान और अभिनेत्री पादुकोण के सहित सात नामांकन प्राप्त हुए। राहुल मिठाई वाला मुंबई में रहने वाला चालीस साल का अनाथ कुंवारा है। आठ साल की उम्र से अपने दादा दादी की द्वारा पाला गया। राहुल के दादा भविष्यभर एक ही व्यापारी है जो व्यापारी के लिए है जो कि अपने ही परे की श्रृंखला के मालिक है। मिशन की विश्वम्भर के सौवें जन्मदिन की समारोह से पहले राहुल के दोस्त बॉबी और बामन ने उन्हें गोवा में छुट्टी मनाने के लिए आमंत्रित किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इस बीच उत्सव की पूर्व संध्या पर विश्वम्भर की मृत्यु हो जाती है। ठीक उसी समय जब वह क्रिकेट मैच में टीवी पर सचिन की तेंदुलकर को अपने निन्यानवे रन पर आउट होते हुए देखता है। भीष्मभर के अंतिम संस्कार के बाद राहुल की दादी नीतू ने राहुल को बताया कि भीष्मभर की चाहते थे कि उनकी राख को दो भागों में विभाजित किए जाए, एक हिस्सा गंगा के में विसर्जित किया जाए और दूसरा रामेश्वरम में। वह राहुल के साथ राख को रामेश्वरम ले जाने और उन्हें तितर बितर करने के लिए कहती है। अनिच्छा से वह उसके अनुरोध को स्वीकार करता है, लेकिन गांव की यात्रा में शामिल होने के लिए भी उत्सुक है। राहुल बॉबी और बामन की राख को गोवा में फेंकने की योजना है, लेकिन नीतू उसे विदा करने चाहती है, जिससे राहुल के ट्रेन से यात्रा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह कल्याण जंक्शन की स्टेशन पर रास्ते में बॉबी और बामन से मिलने की योजना बनाते हुए chennai express का ही एक टिकट बुक करता है। हालांकि राहुल ने राख लेना भूल जाता है जब और जब वह उन्हें लेने के लिए लौटता है तो ट्रेन लगभग छूट जाती है। जैसे ही राहुल ट्रेन से उतरने की कोशिश करता है, वह एक युवती है उसमें सवार होने के लिए दौड़ता हुआ देखता है। वह चलती ट्रेन में चढ़ने में उसकी और चार अन्य लोगों की मदद करता है, लेकिन ट्रेन उसके उतरने से पहले ही स्टेशन छोड़ देता है। राहुल उस महिला के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है जो हिंदी फिल्म के गानों की पैरोडी की गाकर की शुरुआत करना शुरू करती है और बताती है कि चार आदमी उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल उसे अपना मोबाइल फ़ोन उधार देता है ताकि वह अपने दोस्तों से संपर्क कर सके, लेकिन उसके साथ के लोगों ने उसे पकड़ लिया और ट्रेन से फेंक दिया। राहुल नाराज है, लेकिन कुछ नहीं कहता कि क्योंकि पुरुष की हथियार लेकर चल रहे हैं। राहुल ट्रेवलिंग की टिकट परीक्षक को उनके बारे में बताता है, लेकिन वे इंस्पेक्टर को एक पुल के नीचे नदी में धकेल देते हैं। घबराए हुए राहुल को पता चलता है कि चार आदमी उसके चचेरे भाई है और उसका ही पहले ही से ही उसका पहले उसका असली नाम मीनालोचनी की मीनम्मा की अंजगुसुंदरम की है। वह तब बल्ली के नाम के एक ही बदमाश से जबरन शादी करके भाग रही है। मीनम्मा के पिता दुर्गेश्वर दुर्गेश की अजगुसुंदरम की तमिलनाडु में सथाती की माफिया के एक शक्तिशाली मुखिया है। मीनाम्मा की राहुल को दुर्गेश के पास ले जाते हैं और राहुल को अपनी प्रेमी के रूप में पेश करती है। तंगबली राहुल को एक ही दुर्दयुद्ध की चुनौती देता है, जिसे राहुल अनजाने में तमिल में ज्ञान की कमी के कारण स्वीकार कर लेता है। दर्द की रात राहुल एक स्थानीय की पुलिसकर्मी की शमशेर की मदद से भाग जाता है, लेकिन वह त्रिंकलाई की आतंकवादियों और तस्करों के साथ एक जहाज पर समाप्त हो जाता है। पुलिस बल और आतंकवादियों के बीच एक बंदूक की लड़ाई शुरू होती है। जब पुलिस की अधिकारी की जांच करते हैं और राहुल की हिरासत में लेते हैं तो वह अपनी कहानी बताता है और कोम्बम में वापस आ जाता है। भयभीत और एक बार फिर दुर्गेश के तरांती चलाने वाले गुरुओं से घिरा हुआ राहुल मीनाम्मा को बंधक बनाने का नाटक करता है और दुर्गेश की आदमियों से लड़ते हुए दुर्गेश की कार में उसके साथ भाग जाता है। जब कार टूट जाती तो राहुल और मीनम्मा झगड़ा करते हैं और अलग हो जाते हैं। राहुल न जाने किस रास्ते से जाना है, मीनम्मा के पास लौटता है जो उसे बिंदुआ गांव के ले जाती है। मीनम्मा की ग्रामीणों को बताती है कि वे एक विवाहित जोड़े हैं जिन्होंने सुरक्षा और आराम की आवश्यकता है, जिसे ग्रामीण की सहमत है। मीनम्मा को तब तब पता चलता है कि उसे राहुल से प्यार हो गया है। जब राहुल चुपके से भागने की योजना बनाता है तो वह तर्क देती है कि वह ग्रामीणों के अविश्वास को अर्जित नहीं करना चाहती। तंगबली की राहुल को पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि वह छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रामीण उन्हें फिर से भागने में मदद करते हैं। मीनम्मा की राहुल को भीष्मभर की राख को फैलाने के लिए राजी करती है और उसके साथ रामेश्वरम के लिए ही रामेश्वरम के यात्रा करती है, जहां वे संस्कार पूरा करते हैं। वापस रास्ते में राहुल को पता चलता है कि उसे मीनम्मा से प्यार हो गया और वह उसे नहीं बताता कि वे कहाँ जा रहे हैं। वह मीनम्मा को दुर्गेश के पास वापस ले जाता है और मीनम्मा की इच्छा को समझने और उसका सम्मान करने की कोशिश करता है। वह मीनम्मा से यह भी कहता है कि वह उससे प्यार करता है। राहुल तंगबली और उसके गुंडों से कहता है कि वह इस बार लड़ाई के लिए तैयार है। इसके बाद हुई लड़ाई में राहुल गंभीर रूप से घायल हो गया, लेकिन विजय हुआ कि दुर्गेश और तंगाबली की सुधार यह स्वीकार करते हुए कि राहुल जैसे आम आदमी का प्यार उनकी शारीरिक की क्षमता और राजनीति की प्रभाव से बड़ा है। दुर्गेश राहुल को मीना से शादी करने की अनुमति देता है। इसके बाद राहुल एक संदेश देते हैं कि प्रेम कोई क्षेत्रीय या भाषाई बाधाओं को नहीं जानता है और एक मजबूत दिल के साथ आम आदमी क्या हासिल कर सकता है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मयंक और रोहित शेट्टी ने मूल रूप से उन्नीस सौ बिरासी की फिल्म अंगूर के रीमेक के लिए शाहरुख खान के साथ टीम बनाने की योजना बनाई थी कि 2011 की ब्लॉकबस्टर की सिंघम के बाद। शेट्टी ने फिल्म की पटकथा लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी आधा अधूरा छोड़ दिया। chennai Express की पटकथा खान के लिए बैकअप के रूप में तैयार थी, क्योंकि अभिनेता के फिल्मांकन की तारीखों को प्राप्त करने में कठिनाई हो रही थी। पटकथा पढ़ने पर खान को यह विचार पसंद आया और अंगूर की रीमेक से पहले ही इसमें अभिनय करने के लिए सहमत हो गए, जिससे अंगूर का रीमेक स्थगित हो गया। शेट्टी ने कहा कि फिल्म रोमांटिक कोण के साथ एक हार्डकोर की व्यावसायिक की फिल्म है। कहानी इस आदमी की मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा और यात्रा के दौरान क्या होता है के बारे में है। लगभग अड़सठ मिनट के फुटेज से रिलायंस के द्वारा सीजीआई के साथ बढ़ाया गया था। मीडियावर्क्स की chennai express के शुरुआत में खान चित्रित के लिए बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था। खान की पहले अभिनेता थे जिन्हें स्क्रिप्ट के साथ संपर्क किया गया था और फिल्म के लिए साइन किए जाने वाले पहले मुख्य अभिनेता थे। रोहित शेट्टी ने कहा कि सेंसर के बावजूद खान फिल्म में एक दक्षिण भारतीय की भूमिका नहीं निभाएंगे। मुख्य नायिका का चयन बहुत प्रेस की अटकलों का विषय था। करीना कपूर, असिन और दीपिका पादुकोण के शामिल होने की अफवाह थी। रेडी शेट्टी ने उन अफवाहों का खंडन किया कि जिसमें कहा गया था कि कलाकारों को अप्रैल 2012 में अंतिम रूप दिया जाएगा और इस कि वह इस भूमिका में एक स्थापित अभिनेत्री को लेने जा रहे हैं।
अक्टूबर 2012 में यह पुष्टि की गई कि दीपिका पादुकोण को खान के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था और पादुकोण को और खान की शूटिंग दिखाते हुए तस्वीरें जारी की गई। यह पादुकोण की खान के साथ दूसरी फिल्म थी जिसके साथ उन्होंने 2007 के ब्लॉकबस्टर ओम शांति ओम से बॉलीवुड में शुरुआत की थी। महिला दिवस पर रिलीज हुई और इस फिल्म से शुरुआत करते हुए खान चाहते थे कि क्रेडिट्स में उनकी महिला सह कलाकार का नाम ऊपर आए और कहा कि सत्यराज को बॉलीवुड में पदार्पण करते हुए पादुकोण को चरित्र को पिता की भूमिका निभाने के लिए चुना गया था। अभिनेत्री प्रियामणि की जानकारी 2013 में नयनतारा की जगह फिल्म ने एक आइटम नंबर के लिए साइन किया गया था। तमिल सिनेमा के अन्य व्यक्तित्वों के जिनमें दिल्ली गणेश और मोहन रमन की शामिल है, छोटी भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। शुरुआत में इस फिल्म का नाम रेडी स्टेडी रखा गया था। हालांकि दक्षिण भारत के साथ जुड़ाव पर जोर देने के लिए फिल्म का नाम बदलकर chennai express रखा गया, जिसका नियोजित शीर्षक की टैगलाइन के रूप में इस्तेमाल किया गया था। केरल का मुन्नार हिल स्टेशन फिल्म की प्रमुख लोकेशंस में से एक है। परियोजना का फिल्मांकन 5 अक्टूबर 2012 को मुंबई के महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ। न्यूनतम चालक दल के साथ छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में अतिरिक्त की फिल्मांकन किया गया था। मुख्य अभिनेता की चित्र अनाधिकृत के रूप से अक्टूबर 2012 की मध्य जारी किए गए थे। नवंबर 2012 में कलाकार और चालक दल की बाहर की दृश्यों को फिल्माना शुरू करने के लिए गोवा गए। वास्को की डी के गामा रेलवे स्टेशन को कल्याण जंक्शन रेलवे स्टेशन के रूप में चित्रित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। दूधसागर की जलप्रपात के बगल से गुजरने वाली एक ट्रेन में एक रोमांटिक दृश्य भी फिल्माया गया था। दिसंबर 2012 में कुछ दृश्यों को फिल्माने के लिए चालक दल के जकार्ता गया। पंबन की ब्रिज को अन्नई इंदिरा की गांधी ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, जो तमिलनाडु को मंडपम शहर को पंबन द्वीप से जोड़ता है और रामेश्वरम की तेरा रास्ता छोड़ूं ना गीत का दृश्य था। जनवरी 2013 में एक शूटिंग ऊटी में होने वाली थी, लेकिन चूंकि खान को लगा कि ऊटी मुंबई से बहुत दूर है, ऊटी से कई स्थानों को वायु में पचगनी की बाहरी के इलाके में कला की निर्देशन की कला की निर्देशन की नरेंद्र रोहिरीकर की द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था कि आवश्यक सेट बनाने में 40 दिन और 15 मिलियन लगे। वाई में फिल्मांकन में मार्च 2013 का पूरा महीना लगा। मुन्नार, केरल में 10 दिवसीय शूटिंग शेड्यूल अप्रैल 2013 की मध्य में शुरू हुआ। दृश्य देवीकुलम की झील की मीसापुलिमला मीसापुलिमला की वागवारा और की कन्नीमाला में फिल्माए गए थे। भारी की वर्षा के कारण फिल्मांकन की कई दिनों तक रुक रहा, जिसके की परिणामस्वरूप शेड्यूल को उसी महीने के अंत तक थोड़ा बढ़ा दिया गया। मुन्नार में एक ही संवाददाता की सम्मेलन आयोजित किया गया था कि मई 2013 में उत्तरी गोवा में दृश्य फिल्माए गए थे। पादुकोण ने 25 मई 2013 को शूटिंग पूरी की। खान ने मई 2013 में अपने शेष दृश्यों को फिल्माने के लिए रामोजी फिल्म की सिटी हैदराबाद के लिए उड़ान भरी। फिल्म में कई तमिल संवाद हैं, लेकिन संदर्भ को बनाए रखने के लिए किसी की अपशिष्ट का उपयोग नहीं किया गया था। रेड चैलेंज की एंटरटेनमेंट बैनर के तले गौरी खान की करीम मोरानी की रोनी स्क्रूवाला और सिद्धार्थ राय कपूर की द्वारा chennai express का निर्माण किया गया था। इसे यूटीवी मोशन पिक्चर्स की द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जारी किया गया था। और chennai express के लिए ही chennai express में और कुछ ही थी बाकी है कि स्कोर अमर मोहिली के द्वारा रचा गया था। गीतों की रचना विशाल की शेखर जोड़ी ने की थी और गीत की अमिताभ की भट्टाचार्य के लिए ही और यो यो की हनी की सी के द्वारा लिखे गए थे। गाने की रिकॉर्ड अक्टूबर 2012 के अंत में शुरू हुई। ट्रैक रेडी स्टेडी पो के नवंबर 2012 में तथागत की संगीत के संगीतकारों की द्वारा रिकॉर्ड किया गया था। कई सूत्रों ने कहा कि निर्देशक और अभिनेता की अभिनेता स्कोर से असंतुष्ट थे कि कथित तौर पर निर्देशक को एक अलग संगीत की रचना की योजना बनाने के लिए कहा गया था कि हालांकि संगीतकारों ने इन अफवाहों का खंडन किया कि अप्रैल 2013 की मध्य में गायक एसपी की बालासुब्रह्मण्यम ने फिल्म के लिए टाइटल ट्रैक रिकॉर्ड किया। पंद्रह साल की अनुपस्थिति के बाद प्लेबैक के लिए बॉलीवुड में अपनी वापसी को चिह्नित किया। उन्होंने कहा कि गीत ने एकजुटता की भावना का जन्म मान्य में बालासुब्रह्मण्यम के अंशकाती थे, लेकिन फिल्म की सामग्री और मुख्य भूमिका के कारण गाना चुना। गीत एक दो तीन चार get on the dance floor में विश्व की संगीत दिवस पर एक प्रचार की एकल के रूप में जारी किया गया था।
सत्ताईस जून 2013 को तितली गाने का वीडियो प्रोमो को जारी किया गया था और 11 जुलाई 2013 को कश्मीर मैं तू कन्याकुमारी का प्रोमो वीडियो जारी किया गया था। उन्नीस जुलाई 2013 को टी सीरीज ने यूट्यूब पर अपने आधिकारिक चैनल पर एक गाना अपलोड किया। हनी सिंह के द्वारा गाया गया फिल्म अभिनेता रजनीकांत के सम्मान में गीत का शीर्षक Lungi dance the flavour are tribute की 25 था। 25 जुलाई 2013 को तेरा रास्ता मैं छोड़ू ना गीत का एक प्रचार वीडियो जारी किया गया था। संगीत एल्बम की 1 जुलाई 2013 को लॉन्च किया गया था। फिल्म ने 8 अगस्त 2013 को मल्टीप्लेक्स में 10 से 12 शो के साथ भारत में पूर्वावलोकन किया गया था कि chennai express को गैर पारंपरिक अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जारी किया जाना था। पेरू में यह भारत की तरह उसी दिन रिलीज होने वाली पहली हिंदी फिल्म थी। chennai express की मोरक्को की जर्मनी, स्विट्जरलैंड की ऑस्ट्रिया, फ्रांस और इजराइल में भी जारी किया गया था। सप्ताहांत के दिनों में से शो के दौरान chennai express के टिकटों की कीमत सामान्य टैरिफ से 40 प्रतिशत अधिक और सप्ताहांत पर 20 प्रतिशत तक बढ़ा दी गई थी। हालांकि यह वृद्धि सभी की मल्टीप्लेक्सों में समान रूप से लागू नहीं की गई थी। यह फिल्म भारत में तीन से पाँच से पचपन स्क्रीनों में, दो से पाँच से पचास की सिनेमाघरों में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सत्तर स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी, जिसमें उत्तरी अमेरिका में एक सौ छियानवे स्क्रीन की, यूनाइटेड किंगडम के एक सौ पचहत्तर, मध्य पूर्व की पचपन और ऑस्ट्रेलिया में तीस शामिल है। उस बिंदु तक सबसे व्यापारिक की बॉलीवुड रिलीज है। chennai express का पहला लुक एक जनवरी 2013 को जारी किया गया था। एसपी की बालासुब्रमण्यम के द्वारा किया गया था। इकतीस सेकेंड की शीर्षक ट्रैक टीजर की तेईस मई 2013 को जारी किया गया था। फिल्म का आधिकारिक ट्रेलर तेरह जून 2013 को मुंबई में एक कार्यक्रम में जारी किया गया था। इसके लॉन्च के दो दिन बाद यूट्यूब पर इसे चार मिलियन से अधिक बार देखा गया। फिल्म में खान और पादुकोण के द्वारा पहने गए परिधानों की नीलामी की गई बिक्री से आए एक दान में दी गई थी। नीलामी फिल्म की रिलीज के दिन के आसपास हुई थी। सिंगबॉक्स की एक स्वीडिश की गेमिंग स्टूडियो के द्वारा विकसित की एक की कराओ कराओके ऐप को दो अगस्त 2013 को एंड्रॉयड और आईओएस आधारित की स्मार्टफोन के लिए लॉन्च किया गया था। खान ने reality television show comedy nights with की कपिल तारक मेहता का उल्टा चश्मा, मधुबाला एक इश्क का जुनून, डीआईजी सुपर मॉम्स की झलक दिखला जा, छह और इंडियन आइडल के जूनियर पर अपनी फिल्म का प्रचार किया। डज it get east की गूगल के द्वारा साल के अंत में खोजे जाने वाले की सावधानी के पत्रों का संकलन chennai express को भारत में 2013 का सबसे चर्चित विषय बताया गया है। फिल्म के उपग्रह टेलीविज़न अधिकार जी नेटवर्क चार सौ अस्सी मिलियन में बेचे गए थे। यह समझौता फिल्म की बॉक्स ऑफिस राजस्व से जुड़ा था। भारतीय अभिनेता में अपनी तरह का पहला सौदा। अगर chennai express ने शुभ्रपर रूप से तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की तो उसके बाद अर्जित प्रत्येक सौ मिलियन के लिए निर्माताओं को अतिरिक्त की बीस मिलियन मिलेंगे। 20 अक्टूबर 2013 को फिल्म का टेलीविज़न प्रीमियर हुआ था और इसे रिकॉर्ड संख्या में दर्शकों के द्वारा देखा गया था, जो कि उच्चतम रेटिंग वाले फिक्शन शो से लगभग दोगुना था। इसने अपने प्रशंसक जी टीवी को उस महीने सामान्य मनोरंजन चैनलों में शीर्ष स्थान पर पहुंचने में मदद की। वंस के अपन ए टाइम की इन मुंबई की दोबारा के साथ chennai express के शुरू में पाकिस्तानी वितरक और प्रदर्शकों के द्वारा छोड़ दिया गया था, क्योंकि चार पाकिस्तानी फिल्में एक ही दिन रिलीज हुई थी। रिलीज की तारीख क्रमशः पंद्रह और नौ अगस्त तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। फिल्मकार के अपने बाईस शेड्यूल के दौरान महाराष्ट्र से शोकग्रस्त की सतारा जिले में ढोम बांध से बहुत अधिक पानी का उपयोग करने के लिए फिल्म की यूनिट मुश्किल में पड़ गई। राज्य के राहत और पुनर्वास के मंत्री पतंगराव की कदम ने समस्या का समाधान किया। ट्विटर और यूट्यूब पर जारी फिल्म के पोस्टर और ट्रेलर की तमिल लोकाचार के चित्रण के लिए कुछ तमिल मीडिया की द्वारा आलोचना की गई थी। उन्होंने कहा कि पादुकोण की अत्यधिक उच्चारण वाले की स्वाद तमिल के बजाय मलयाली की लहजे से मेल खाती है। पादुकोण ने फिल्म का बचाव करते हुए कहा कि यह दक्षिण भारतीय संस्कृति की पैरोडी नहीं करती है और खुद सहित अधिकांश चालक दल दक्षिण भारतीय है। उसने बाद में कहा कि हम अपनी संस्कृति को धोखा क्यों देंगे। इक्कीस जुलाई 2013 को राष्ट्रवादी की राजनीतिक दल महाराष्ट्र की नवनिर्माण सेना की फिल्म की विंग ने फिल्म का प्रीमियर को बाधित करने की धमकी दी। इसने कथित तौर पर चल रही लोकप्रिय मराठी की फिल्म सिनेमाघरों से हटाने के प्रयास किया, जो एक समय में केवल एक फिल्म दिखती है। पार्टी इन खबरों से परेशान थी कि chennai express की वितरकों ने सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में और कुछ मल्टीप्लेक्सों में प्राइम स्टाइल की मांग की थी, जहां सुपरहिट मराठी फिल्म दुनियादारी 2013 उन्नीस जुलाई से लोकप्रिय थी। एक अगस्त 2013 को दोनों फिल्म की निर्देशकों की रोहित की सेठी और संजय की जागो के राज ठाकरे की ठकरे नाम की समाधान खोजने के लिए बुलाया। दोनों पक्षों की सुनने के बाद ठाकरे की ठकरे ने फैसला किया कि फैसला सुनाया कि अगर दुनियादारी को राज्य भर के सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में से नहीं हटाया गया तो मनसे महाराष्ट्र में chennai express की रिलीज पर आपत्ति नहीं जताएगी। chennai express को दस की दस भाषाओं में रिलीज किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार shahrukhan की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है chennai express। तो दोस्तों अगर आप भी shahrukhan की फ़ैन हो और अगर आप chennai express movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। chennai express के सुनो रोहित की सेठी के द्वारा निर्देशित और यूट्यूबी मोशन पिक्चर्स और रेड चिलीज की इंटरटेनमेंट की द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इसमें सहायक भूमिकाओं में निकितिन धीर की सत्यराज कमीनी कौशल और लिंक की टंडन के साथ shahrukhan और दीपिका पादुकोण है। यह फिल्म राहुल मिठाई वाला के इर्द गिर्द घूमती है जो गलती से इसी नाम की ट्रेन में सवार हो जाता है और एक स्थानीय के डॉन की बेटी के साथ मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा करता है। खान और की बेटी के लिए ही चले जाते हैं। कुछ मान को खान और सेठी के बीच पहला नियोजित सहयोगी अंगूर उन्नीस सौ बिरासी का रीमेक था। इसके बजाय chennai express की स्क्रिप्ट, जिसे शुरू में खान के लिए एक बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था, को चुना गया था कि एक वैवाहिक रोमांस के रूप में आधारित कि इस फिल्म का मूल शीर्षक रेडी स्टेडी पोथा फिल्मांकन अक्टूबर 2012 में महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ और मई 2013 तक पूरा हो गया। फिल्म का एक बड़ा हिस्सा ऊटी में शूट किया गया था, जिसके लिए वाई और रामोजी फिल्म की सिटी में भी सेट बनाए गए थे। chennai express के लिए साउंडट्रैक की विशाल शेखर के द्वारा रचित था, जिसकी पृष्ठभूमि स्कोर अमर मोहिली मोहिली की द्वारा बनाई गई थी। स्वदेश 2004 स्वदेश 2004 की और के बाद खान के साथ अपनी पहली सक्रिय परियोजना को चिह्नित करते हुए यूटीवी मोशन पिक्चर्स की निर्माता और वितरक के रूप में बोर्ड पर आए। chennai express की विदेशी बाजारों में 8 अगस्त 2013 को और एक दिन बाद भारत में नाटकीय रूप से जारी किया गया था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और इसने भारत और विदेशों में बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। घरेलू स्तर पर एक मिलियन का शुद्ध संग्रह करने वाली सबसे तेज फिल्म बन गई। फिल्म ने तीन इडियट्स 2009 को पीछे छोड़ दिया और उस समय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। यह अब तक की इक्कीसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। उनसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में chennai express को सर्वश्रेष्ठ फिल्म की निर्देशन शेट्टी की अभिनेता खान और अभिनेत्री पादुकोण के सहित सात नामांकन प्राप्त हुए। राहुल मिठाई वाला मुंबई में रहने वाला चालीस साल का अनाथ कुंवारा है। आठ साल की उम्र से अपने दादा दादी की द्वारा पाला गया। राहुल के दादा भविष्यभर एक की व्यापारी है जो व्यापारी के लिए है जो कि अपने ही परे की श्रृंखला के मालिक है। मिशन की भीष्मभर के सौवें जन्मदिन की समारोह से पहले राहुल के दोस्त बॉबी और बामन ने उन्हें गोवा में छुट्टी मनाने के लिए आमंत्रित किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इस बीच उत्सव की पूर्व संध्या पर भीष्मभर की मृत्यु हो जाती है, ठीक उसी समय जब वह क्रिकेट मैच में टीवी पर सचिन की तेंदुलकर को अपने निन्यानवे रन पर आउट होते हुए देखता है। भीष्मभर के अंतिम संस्कार के बाद राहुल की दादी नीतू ने राहुल को बताया कि भीष्मभर की चाहते थे कि उनकी राख को दो भागों में विभाजित किए जाए, एक हिस्सा गंगा के में विसर्जित किया जाए और दूसरा रामेश्वरम में। वह राहुल के साथ राख को रामेश्वरम ले जाने और उन्हें तितर बितर करने के लिए कहती है। अनिच्छा से वह उसके अनुरोध को स्वीकार करता है, लेकिन गांव को यात्रा में शामिल होने के लिए भी उत्सुक है। राहुल, बॉबी और बामन की राख को गोवा में फेंकने की योजना है, लेकिन नीतू उसे विदा करने चाहती है, जिससे राहुल के ट्रेन से यात्रा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह कल्याण जंक्शन की स्टेशन पर रास्ते में बॉबी और बामन से मिलने की योजना बनाते हुए chennai express का ही एक टिकट बुक करता है।
हालाँकि राहुल ने राख लेना भूल जाता है जब और जब वह उन्हें लेने के लिए लौटता है तो ट्रेन लगभग छूट जाती है। जैसे ही राहुल ट्रेन से उतरने की कोशिश करता है, वह एक युवती है उसमें सवार होने के लिए दौड़ता हुआ देखता है। वह चलती ट्रेन में चढ़ने में उसकी और चार अन्य लोगों की मदद करता है, लेकिन ट्रेन उसके उतरने से पहले ही स्टेशन छोड़ देता है। राहुल उस महिला के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है जो हिंदी फिल्म के गानों की पैरोडी की गाकर की स्वागत करना शुरू करती है और बताती है कि चार आदमी उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल उसे अपना मोबाइल फ़ोन उधार देता है ताकि वह अपने दोस्तों से संपर्क कर सके, लेकिन उसके साथ के लोगों ने उसे पकड़ लिया और ट्रेन से फेंक दिया। राहुल नाराज़ है, लेकिन कुछ नहीं कहता कि क्योंकि पुरुष की हथियार लेकर चल रहे हैं। राहुल ट्रेवलिंग की टिकट परीक्षक को उनके बारे में बताता है, लेकिन वे इंस्पेक्टर को एक पुल के नीचे नदी में धकेल देते हैं। घबराए हुए राहुल को पता चलता है कि चार आदमी उसके चचेरे भाई है और उसका ही पहले ही से ही उसका पहले उसका असली नाम मीनालोचनी की मीनम्मा की अंजगुसुंदरम की है। वह तबगाबल्ली के नाम के एक ही बदमाश से जबरन शादी करके भाग रही है। मीनम्मा के पिता दुर्गेचर दुर्गेश की अजगुसुंदरम की तमिलनाडु में स्थानीय की माफिया के एक शक्तिशाली मुखिया है। मीनाम्मा की राहुल को दुर्गेश के पास ले जाते हैं और राहुल को अपनी प्रेमी के रूप में पेश करती है। तंगबली राहुल को एक ही दुर्दयुद्ध की चुनौती देता है, जिसे राहुल अनजाने में तमिल में ज्ञान की कमी के कारण स्वीकार कर लेता है। दर्द की रात राहुल एक स्थानीय की पुलिसकर्मी की शमशेर की मदद से भाग जाता है, लेकिन वह त्रिंकलाई की आतंकवादियों और तस्करों के साथ एक जहाज़ पर समाप्त हो जाता है। पुलिस बल और आतंकवादियों के बीच एक बंदूक की लड़ाई शुरू होती है जब पुलिस की अधिकारी की जांच करते हैं और राहुल की हिरासत में लेते हैं तो वह अपनी कहानी बताता है और कोम्बम में वापस आ जाता है। भयभीत और एक बार फिर दुर्गेश के तरांती चलाने वाले गुरुओं से घिरा हुआ राहुल मीनाम्मा को बंधक बनाने का नाटक करता है और दुर्गेश की आदमियों से लड़ते हुए दुर्गेश की कार में उसके साथ भाग जाता है। जब कार टूट जाती तो राहुल और मीनाम्मा झगड़ा करते हैं और अलग हो जाते हैं। राहुल न जाने किस रास्ते से जाना है, मीनाम्मा के पास लौटता है जो उसे बिंदुआ गांव के ले जाती है। मीनाम्मा की ग्रामीणों को बताती है कि वे एक विवाहित जोड़े हैं जिन्होंने सुरक्षा और आराम की आवश्यकता है, जिसे ग्रामीण की सहमत है।
मीनम्मा को तब तब पता चलता है कि उसे राहुल से प्यार हो गया है। जब राहुल चुपके से भागने की योजना बनाता है तो वह तर्क देती है कि वह ग्रामीणों के अविश्वास को अर्जित नहीं करना चाहती। तंगबली की राहुल को पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि वह छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रामीण उन्हें फिर से भागने में मदद करते हैं। मीनम्मा की राहुल को भीष्मभर की राख को फैलाने के लिए राजी करती है और उसके साथ रामेश्वरम के लिए ही रामेश्वरम के यात्रा करती है, जहां वे संस्कार पूरा करते हैं। वापस रास्ते में राहुल को पता चलता है कि उसे मीनम्मा से प्यार हो गया और वह उसे नहीं बताता कि वे कहाँ जा रहे हैं। वह मीनम्मा को दुर्गेश के पास वापस ले जाता है और मीनम्मा की इच्छा को समझने और उसका सम्मान करने की कोशिश करता है। वह मीनम्मा से यह भी कहता है कि वह उससे प्यार करता है। राहुल तंगबली और उसके गुंडों से कहता है कि वह इस बार लड़ाई के लिए तैयार है। इसके बाद हुई लड़ाई में राहुल गंभीर रूप से घायल हो गया, लेकिन विजय हुआ कि दुर्गेश और तंगाबली की सुधार यह स्वीकार करते हुए कि राहुल जैसे आम आदमी का प्यार उनकी शारीरिक की क्षमता और राजनीति की प्रभाव से बड़ा है। दुर्गेश राहुल को मीना से शादी करने की अनुमति देता है। इसके बाद राहुल एक संदेश देते हैं कि प्रेम कोई क्षेत्रीय या भाषाई बाधाओं को नहीं जानता है और एक मजबूत दिल के साथ आम आदमी क्या हासिल कर सकता है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मयंक और रोहित शेट्टी ने मूल रूप से उन्नीस सौ बिरासी की फिल्म अंगूर के रीमेक के लिए शाहरुख खान के साथ टीम बनाने की योजना बनाई थी कि 2011 की ब्लॉकबस्टर की सिंघम के बाद शेट्टी ने फिल्म की पटकथा लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी आधा अधूरा छोड़ दिया। chennai Express की पटकथा खान के लिए बैकअप के रूप में तैयार थी, क्योंकि अभिनेता के फिल्मांकन की तारीखों को प्राप्त करने में कठिनाई हो रही थी। पटकथा पढ़ने पर खान को यह विचार पसंद आया और अंगूर की रीमेक से पहले ही इसमें अभिनय करने के लिए सहमत हो गए, जिससे अंगूर का रीमेक स्थगित हो गया। शेट्टी ने कहा कि फिल्म रोमांटिक कोण के साथ एक हार्डकोर की व्यवसायिक की फिल्म है। कहानी इस आदमी की मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा और यात्रा के दौरान क्या होता है के बारे में है। लगभग अड़सठ मिनट के फुटेज से रिलायंस के द्वारा सीजीआई के साथ बढ़ाया गया था। मीडियावर्क्स की chennai express के शुरुआत में खान चित्रित के लिए बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था। खान की पहले अभिनेता थे जिन्हें स्क्रिप्ट के साथ संपर्क किया गया था और फिल्म के लिए साइन किए जाने वाले पहले मुख्य अभिनेता थे। रोहित शेट्टी ने कहा कि सेंसर के बावजूद खान फिल्म में एक दक्षिण भारतीय की भूमिका नहीं निभाएंगे। मुख्य नायिका का चयन बहुत प्रेस की अटकलों का विषय था। करीना कपूर, असिन और दीपिका पादुकोण के शामिल होने की अफवाह थी। रेडी शेट्टी ने उन अफवाहों का खंडन किया कि जिसमें कहा गया था कि कलाकारों को अप्रैल 2012 में अंतिम रूप दिया जाएगा और इस कि वह इस भूमिका में एक स्थापित अभिनेत्री को लेने जा रहे हैं। अक्टूबर 2012 में यह पुष्टि की गई कि दीपिका पादुकोण को खान के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था और पादुकोण को और खान की शूटिंग दिखाते हुए तस्वीरें जारी की गई। यह पादुकोण की खान के साथ दूसरी फिल्म थी जिसके साथ उन्होंने 2007 के ब्लॉकबस्टर ओम शांति ओम से बॉलीवुड में शुरुआत की थी। महिला दिवस पर रिलीज हुई और इस फिल्म से शुरुआत करते हुए खान चाहते थे कि क्रेडिट्स में उनकी महिला सह कलाकार का नाम ऊपर आए और कहा कि सत्यराज को बॉलीवुड में पदार्पण करते हुए पादुकोण को चरित्र को पिता की भूमिका निभाने के लिए चुना गया था। अभिनेत्री प्रियामणि की जानकारी 2013 में नयनतारा की जगह फिल्म में एक आइटम नंबर के लिए साइन किया गया था। तमिल सिनेमा के अन्य व्यक्तित्वों के जिनमें दिल्ली गणेश और मोहन रमन की शामिल है, छोटी भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। शुरुआत में इस फिल्म का नाम रेडी स्टेडी पो रखा गया था। हालांकि दक्षिण भारत के साथ जुड़ाव पर जोर देने के लिए फिल्म का नाम बदलकर chennai express रखा गया, जिसका नियोजित शीर्षक की टैगलाइन के रूप में इस्तेमाल किया गया था। केरल का मुन्नार हिल स्टेशन फिल्म की प्रमुख लोकेशंस में से एक है। परियोजना का फिल्मांकन 5 अक्टूबर 2012 को मुंबई के महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ। न्यूनतम चालक दल के साथ छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में अतिरिक्त की फिल्मांकन किया गया था। मुख्य अभिनेता की चित्र अनाधिकृत के रूप से अक्टूबर 2012 की मध्य जारी किए गए थे। नवंबर 2012 में कलाकार और चालक दल की बाहरी दृश्यों को फिल्माना शुरू करने के लिए गोवा गए। वास्को की डी के गामा रेलवे स्टेशन को कल्याण जंक्शन रेलवे स्टेशन के रूप में चित्रित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। दूधसागर की जलप्रपात के बगल से गुजरने वाली एक ट्रेन में एक रोमांटिक दृश्य भी फिल्माया गया था।
दिसंबर 2012 में कुछ दृश्यों को फिल्माने के लिए चालक दल की जरकता गया। पंबन की ब्रिज को अन्नई इंदिरा की गांधी ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, जो तमिलनाडु को मंडपम शहर को पंबन द्वीप से जोड़ता है और रामेश्वरम की तेरा रास्ता छोड़ू ना गीत का दृश्य था। जनवरी 2013 में एक शूटिंग ऊटी में होने वाली थी, लेकिन चूंकि खान को लगा कि ऊटी मुंबई से बहुत दूर है, ऊटी से कई स्थानों को वाई में पचगनी की बाहरी के इलाके में कला की निर्देशन की कला की निर्देशन की नरेंद्र रोहिरीकर की द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था कि आवश्यक सेट बनाने में 40 दिन और 15 मिलियन लगे। वाई में फिल्मांकन में मार्च 2013 का पूरा महीना लगा। मुन्नार, केरल में 10 दिवसीय शूटिंग शेड्यूल अप्रैल 2013 की मध्य में शुरू हुआ। दृश्य देवीकुलम की झील की मीसापुलिमला की वागवारा और की कन्नीमाला में फिल्माए गए थे। भारी की वर्षा के कारण फिल्मांकन की कई दिनों तक रुक रहा, जिसके की परिणामस्वरूप शेड्यूल को उसी महीने के अंत तक थोड़ा बढ़ा दिया गया। मुन्नार में एक ही संवाददाता की सम्मेलन आयोजित किया गया था कि मई 2013 में उत्तरी गोवा में दृश्य फिल्माए गए थे। पादुकोण ने 25 मई 2013 को शूटिंग पूरी की। खान ने मई 2013 में अपने शेष दृश्यों को फिल्माने के लिए रामोजी फिल्म की सिटी हैदराबाद के लिए उड़ान भरी। फिल्म में कई तमिल संवाद हैं, लेकिन संदर्भ को बनाए रखने के लिए किसी की अपशिष्ट का उपयोग नहीं किया गया था। रेड चैलेंज की एंटरटेनमेंट बैनर के तले गौरी खान की करीम मोरानी की रोनी स्क्रूवाला और सिद्धार्थ राय कपूर की द्वारा chennai express का निर्माण किया गया था। इसे यूटीवी मोशन पिक्चर्स की द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जारी किया गया था। और chennai express के लिए ही chennai express में और कुछ ही थी बाकी है कि स्कोर अमर मोहिली के द्वारा रचा गया था। गीतों की रचना विशाल की शेखर जोड़ी ने की थी और गीत की अमिताभ की भट्टाचार्य के लिए ही और यो यो की हनी की सिंह के द्वारा लिखे गए थे। गाने की रिकॉर्ड अक्टूबर 2012 के अंत में शुरू हुई। ट्रैक रेडी स्टेडी पो के नवंबर 2012 में स्थागित की संगीत के संगीतकारों की द्वारा।
रिकॉर्ड किया गया था। कई सूत्रों ने कहा कि निर्देशक और अभिनेता की अभिनेता स्कोर से असंतुष्ट थे कि कथित तौर पर निर्देशक को एक अलग संगीत की रचना की योजना बनाने के लिए कहा गया था कि हालाँकि संगीतकारों ने इन अफवाहों का खंडन किया कि अप्रैल 2013 के मध्य में गायक एसपी की बालासुब्रमण्यम ने फिल्म के लिए टाइटल ट्रैक रिकॉर्ड किया। पंद्रह साल की अनुपस्थिति के बाद प्लेबैक के लिए बॉलीवुड में अपनी वापसी को चिह्नित किया। उन्होंने कहा कि गीत ने एकजुटता की भावना का जन्म मान्य में बालासुब्रमण्यम के अंशकाती थे, लेकिन फिल्म की सामग्री और मुख्य भूमिका के कारण गाना चुना। गीत एक दो तीन चार get on the dance floor में विश्व की संगीत दिवस पर एक प्रचार की एकल के रूप में जारी किया गया था। सत्ताईस जून 2013 को तितली गाने का वीडियो प्रोमो को जारी किया गया था और 11 जुलाई 2013 को कश्मीर मैं तू कन्याकुमारी का प्रोमो वीडियो जारी किया गया था। 19 जुलाई 2013 को टी सीरीज ने यूट्यूब पर अपने आधिकारिक चैनल पर एक गाना अपलोड किया। हनी सिंह की द्वारा गाया गया फिल्म अभिनेता रजनीकांत के सम्मान में गीत का शीर्षक Lungi dance the Thalaivar R tribute की 25 था। 25 जुलाई 2013 को तेरा रास्ता मैं छोड़ू ना गीत का एक प्रचार की वीडियो जारी किया गया था। संगीत एल्बम की 1 जुलाई 2013 को लॉन्च किया गया था। फिल्म ने 8 अगस्त 2013 को मल्टीप्लेक्स में 10 से 12 शो के साथ भारत में पूर्वावलोकन किया गया था कि chennai express को गैर पारंपरिक अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जारी किया जाना था। पेरू में यह भारत की तरह उसी दिन रिलीज होने वाली पहली हिंदी फिल्म थी। chennai express की मोरक्को की जर्मनी, स्विट्जरलैंड की ऑस्ट्रिया, फ्रांस और इजराइल में भी जारी किया गया था। सप्ताहांत के दिनों में से शो के दौरान chennai express के टिकटों की कीमत सामान्य टैरिफ से 40 प्रतिशत अधिक और सप्ताहांत पर 20 प्रतिशत तक बढ़ा दी गई थी। हालाँकि यह वृद्धि सभी की मल्टीप्लेक्सों में समान रूप से लागू नहीं की गई थी। यह फिल्म भारत में तीन से पाँच से पचपन स्क्रीनों में, दो से पाँच से पचास की सिनेमाघरों में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सत्तर स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी, जिसमें उत्तरी अमेरिका में एक सौ छियानवे स्क्रीन की यूनाइटेड किंगडम के एक सौ पचहत्तर, मध्य पूर्व की पचपन और ऑस्ट्रेलिया में तीस शामिल है। उस बिंदु तक सबसे व्यापारिक की बॉलीवुड रिलीज़ है। chennai express का पहला लुक एक जनवरी 2013 को जारी किया गया था। एसपी की बालासुब्रमण्यम के द्वारा किया गया था। इकतीस सेकेंड की शीर्षक ट्रैक टीजर की 23 मई 2013 को जारी किया गया था। फिल्म का आधिकारिक की ट्रेलर तेरह जून 2013 को मुंबई में एक कार्यक्रम में जारी किया गया था। इसके लॉन्च के दो दिन बाद यूट्यूब पर इसे चार मिलियन से अधिक बार देखा गया। फिल्म में खान और पादुकोण के द्वारा पहने गए परिधानों की नीलामी की गई बिक्री से आय एक दान में दी गई थी। नीलामी फिल्म की रिलीज के दिन के आसपास हुई थी। सिंगबॉक्स की एक स्वीडिश की गेमिंग स्टूडियो के द्वारा विकसित की एक की कराओ कराओके ऐप को दो अगस्त 2013 को एंड्रॉयड और आईओएस आधारित की स्मार्टफ़ोन के लिए लॉन्च किया गया था। खान ने reality television show comedy nights with की कपिल तारक की मेहता का उल्टा चश्मा, मधुबाला एक इश्क का जुनून, डीआईजी सुपर मॉम्स की झलक की दिखला जा छः और इंडियन आइडल की जूनियर पर अपनी फिल्म का प्रचार किया। द ज़ाइटगाइस्ट की गूगल के द्वारा साल के अंत में खोजे जाने वाले की सर्वाधिक की पत्रों का संकलन chennai express को भारत में 2013 का सबसे चर्चित विषय बताया गया है। फिल्म के उपग्रह टेलीविज़न अधिकार जी नेटवर्क चार सौ अस्सी मिलियन में बेचे गए थे। यह समझौता फिल्म की बॉक्स ऑफिस राजस्व से जुड़ा था। भारतीय अभिनेता में अपनी तरह का पहला सौदा अगर chennai express ने शुद्ध पर रूप से तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की तो उसके बाद अर्जित प्रत्येक सौ मिलियन के लिए निर्माताओं को अतिरिक्त की बीस मिलियन मिलेंगे। 20 अक्टूबर 2013 को फिल्म का टेलीविज़न प्रीमियर हुआ था और इसे रिकॉर्ड संख्या में दर्शकों के द्वारा देखा गया था, जो कि उच्चतम रेटिंग वाले फिक्शन शो से लगभग दोगुना था। इसने अपने प्रशंसक जी टीवी को उस महीने सामान्य मनोरंजन चैनलों में शीर्ष स्थान पर पहुँचने में मदद की। वंस के अपन ए टाइम की इन मुंबई की दोबारा के साथ chennai express के शुरू में पाकिस्तानी वितरक और प्रदर्शकों के द्वारा छोड़ दिया गया था, क्योंकि चार पाकिस्तानी फिल्में एक ही दिन रिलीज हुई थी। रिलीज की तारीख क्रमशः पंद्रह और नौ अगस्त तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। फिल्मकार के अपने वाइड शेड्यूल के दौरान महाराष्ट्र से शोकग्रस्त की सतारा जिले में ढोम बांध से बहुत अधिक पानी का उपयोग करने के लिए फिल्म की यूनिट मुश्किल में पड़ गई। राज्य के राहत और पुनर्वास के मंत्री पतंगराव की कदम ने समस्या का समाधान किया। ट्विटर और यूट्यूब पर जारी फिल्म के पोस्टर और ट्रेलर की तमिल लोकाचार के चित्रण के लिए कुछ तमिल मीडिया की द्वारा आलोचना की गई थी। उन्होंने कहा कि पादुकोण की अत्यधिक उच्चारण वाले की स्वाद तमिल के बजाय मलयाली की लहजे से मेल खाते हैं। पादुकोण ने फिल्म का बचाव करते हुए कहा कि यह दक्षिण भारतीय संस्कृति की पैरोडी नहीं करती है और खुद सहित अधिकांश चालक दल दक्षिण भारतीय है। उसने बाद में कहा कि हम अपनी संस्कृति को धोखा क्यों देंगे। इक्कीस जुलाई 2013 को राष्ट्रवादी की राजनीतिक दल महाराष्ट्र की नवनिर्माता सेना की फिल्म की विंग ने फिल्म का प्रीमियर को बाधित करने की धमकी दी। इसने कथित तौर पर चल रही लोकप्रिय मराठी की फिल्म सिनेमाघरों से हटाने के प्रयास किया, जो एक समय में केवल एक फिल्म दिखती है। पार्टी इन खबरों से परेशान थी कि chennai express की वितरकों ने सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में और कुछ मल्टीप्लेक्सों में प्राइम स्टाइल की मांग की थी, जहां सुपरहिट मराठी फिल्म दुनियादारी 2013 उन्नीस जुलाई से लोकप्रिय थी। एक अगस्त 2013 को दोनों फिल्म की निर्देशकों की रोहित की सेठी और संजय की जागो के राज ठाकरे की ठकरे नाम की समाधान खोजने के लिए बुलाया। दोनों पक्षों की सुनने के बाद ठाकरे की ठकरे ने फैसला किया कि फैसला सुनाया कि अगर दुनियादारी को राज्य भर की सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में से नहीं हटाया गया तो मनसे महाराष्ट्र में chennai express की रिलीज पर आपत्ति नहीं जताएगी। chennai express को 10 की 10 भाषाओं में रिलीज किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार shahrukhan की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है chennai express। तो दोस्तों अगर आप भी shahrukhan की फ़ैन हो और अगर आप chennai express movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। chennai express के सुनो रोहित की सेठी के द्वारा निर्देशित और यूट्यूबी मोशन पिक्चर्स और रेड चिलीज की इंटरटेनमेंट की द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इसमें सहायक भूमिकाओं में निकितिन धीर की सत्यराज कमीनी कौशल और लिंक की टंडन के साथ shahrukhan और दीपिका पादुकोण है। यह फिल्म राहुल मिठाई वाला के इर्द गिर्द घूमती है, जो गलती से इसी नाम की ट्रेन में सवार हो जाता है और एक स्थानीय के डॉन की बेटी के साथ मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा करता है। खान और की बेटी के लिए ही चले जाते हैं। कुछ मान को खान और शेट्टी के बीच पहला नियोजित सहयोगी अंगूर उन्नीस सौ बिरासी का रीमेक था। इसके बजाय chennai express की स्क्रिप्ट, जिसे शुरू में खान के लिए एक बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था, को चुना गया था कि एक वैवाहिक रोमांस के रूप में आधारित कि इस फिल्म का मूल शीर्षक रेडी स्टेडी पोथा फिल्मांकन अक्टूबर 2012 में महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ और मई 2013 तक पूरा हो गया। फिल्म का एक बड़ा हिस्सा ऊटी में शूट किया गया था, जिसके लिए वाई और रामोजी फिल्म की सिटी में भी सेट बनाए गए थे। chennai express के लिए साउंडट्रैक की विशाल शेखर के द्वारा रचित था, जिसकी पृष्ठभूमि स्कोर अमर मोहिली मोहिली की द्वारा बनाई गई थी। स्वदेश 2004 स्वदेश 2004 की और के बाद खान के साथ अपनी पहली सक्रिय परियोजना को चिह्नित करते हुए यूटीवी मोशन पिक्चर्स की निर्माता और वितरक के रूप में बोर्ड पर आए। chennai express की विदेशी बाजारों में 8 अगस्त 2013 को और एक दिन बाद भारत में नाटकीय रूप से जारी किया गया था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और इसने भारत और विदेशों में बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। घरेलू स्तर पर एक मिलियन का शुद्ध संग्रह करने वाली सबसे तेज फिल्म बन गई। फिल्म ने तीन इडियट्स 2009 को पीछे छोड़ दिया और उस समय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। यह अब तक की इक्कीसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। उनसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में chennai express को सर्वश्रेष्ठ फिल्म की निर्देशन शेट्टी की अभिनेता खान और अभिनेत्री पादुकोण के सहित सात नामांकन प्राप्त हुए। राहुल मिठाई वाला मुंबई में रहने वाला चालीस साल का अनाथ कुंवारा है। आठ साल की उम्र से अपने दादा दादी की द्वारा पाला गया। राहुल के दादा भविष्यभर एक की व्यापारी है जो व्यापारी के लिए है जो कि अपने ही परे की श्रृंखला के मालिक है। मिशन की विश्वम्भर के सौवें जन्मदिन की समारोह से पहले राहुल के दोस्त बॉबी और बामन ने उन्हें गोवा में छुट्टी मनाने के लिए आमंत्रित किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इस बीच उत्सव की पूर्व संध्या पर विश्वम्भर की मृत्यु हो जाती है, ठीक उसी समय जब वह क्रिकेट मैच में टीवी पर सचिन की तेंदुलकर को अपने निन्यानवे रन पर आउट होते हुए देखता है।
भीष्मर के अंतिम संस्कार के बाद राहुल की दादी नीतू ने राहुल को बताया कि भीष्मर की चाहते थे कि उनकी राख को दो भागों में विभाजित किए जाए। एक हिस्सा गंगा के में विसर्जित किया जाए और दूसरा रामेश्वरम में। वह राहुल के साथ राख को रामेश्वरम ले जाने और उन्हें तितर बितर करने के लिए कहती है। अनिच्छा से वह उसके अनुरोध को स्वीकार करता है, लेकिन गाँव को यात्रा में शामिल होने के लिए भी उत्सुक है। राहुल बॉबी और बामन की राख को गोवा में फेंकने की योजना है, लेकिन नीतू उसे विदा करने चाहती है, जिससे राहुल के ट्रेन से यात्रा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह कल्याण जंक्शन की स्टेशन पर रास्ते में बॉबी और बामन से मिलने की योजना बनाते हुए chennai express का ही एक टिकट बुक करता है। हालाँकि राहुल ने राख लेना भूल जाता है जब और जब वह उन्हें लेने के लिए लौटता है तो ट्रेन लगभग छूट जाती है। जैसे ही राहुल ट्रेन से उतरने की कोशिश करता है, वह एक युवती है उसमें सवार होने के लिए दौड़ता हुआ देखता है। वह चलती ट्रेन में चढ़ने में उसकी और चार अन्य लोगों की मदद करता है, लेकिन ट्रेन उसके उतरने से पहले ही स्टेशन छोड़ देता है। राहुल उस महिला के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है जो हिंदी फिल्म के गानों की पैरोडी की गाकर की स्वागत करना शुरू करती है और बताती है कि चार आदमी उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल उसे अपना मोबाइल फ़ोन उधार देता है ताकि वह अपने दोस्तों से संपर्क कर सके, लेकिन उसके साथ के लोगों ने उसे पकड़ लिया और ट्रेन से फेंक दिया। राहुल नाराज है, लेकिन कुछ नहीं कहता कि क्योंकि पुरुष की हथियार लेकर चल रहे हैं। राहुल ट्रेवलिंग की टिकट परीक्षक को उनके बारे में बताता है, लेकिन वे इंस्पेक्टर को एक पुल के नीचे नदी में धकेल देते हैं। घबराए हुए राहुल को पता चलता है कि चार आदमी उसके चचेरे भाई है और उसका ही पहले ही से ही उसका पहले उसका असली नाम मीनालोचनी की मीनम्मा की अजगुसुंदरम की है। वह तब बल्ली के नाम के एक ही बदमाश से जबरन शादी करके भाग रही है। मीनम्मा के पिता दुर्गेश्वर दुर्गेश की अजगुसुंदरम की तमिलनाडु में स्थानीय की माफिया के एक शक्तिशाली मुखिया है। मीनाम्मा की राहुल को दुर्गेश के पास ले जाते हैं और राहुल को अपनी प्रेमी के रूप में पेश करती है। तंगबली राहुल को एक ही दुर्दयुद्ध की चुनौती देता है, जिसे राहुल अनजाने में तमिल में ज्ञान की कमी के कारण स्वीकार कर लेता है। दर्द की रात राहुल एक स्थानीय की पुलिसकर्मी की शमशेर की मदद से भाग जाता है, लेकिन वह त्रिंकलाई की आतंकवादियों और तस्करों के साथ एक जहाज़ पर समाप्त हो जाता है।
पुलिस बल और आतंकवादियों के बीच एक बंदूक की लड़ाई शुरू होती है। जब पुलिस की अधिकारी की जांच करते हैं और राहुल की हिरासत में लेते हैं तो वह अपनी कहानी बताता है और कोम्बम में वापस आ जाता है। भयभीत और एक बार फिर दुर्गेश के क्रांति चलाने वाले गुरुओं से घिरा हुआ राहुल मीनाम्मा को बंधक बनाने का नाटक करता है और दुर्गेश की आदमियों से लड़ते हुए दुर्गेश की कार में उसके साथ भाग जाता है। जब कार टूट जाती तो राहुल और मीनम्मा झगड़ा करते हैं और अलग हो जाते हैं। राहुल न जाने किस रास्ते से जाना है, मीनम्मा के पास लौटता है जो उसे बिंदुआ गांव के ले जाती है। मीनम्मा की ग्रामीणों को बताती है कि वे एक विवाहित जोड़े हैं जिन्होंने सुरक्षा और आराम की आवश्यकता है, जिसे ग्रामीण की सहमत है। मीनम्मा को तब तब पता चलता है कि उसे राहुल से प्यार हो गया। जब राहुल चुपके से भागने की योजना बनाता है तो वह तर्क देती है कि वह ग्रामीणों के अविश्वास को अर्जित नहीं करना चाहती। तंगबली की राहुल को पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि वह छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रामीण उन्हें फिर से भागने में मदद करते हैं। मीनम्मा की राहुल को भीष्मभर की राख को फैलाने के लिए राजी करती है और उसके साथ रामेश्वरम के लिए ही रामेश्वरम के यात्रा करती है, जहां वे संस्कार पूरा करते हैं। वापस रास्ते में राहुल को पता चलता है कि उसे मीनम्मा से प्यार हो गया और वह उसे नहीं बताता कि वे कहाँ जा रहे हैं। वह मीनम्मा को दुर्गेश के पास वापस ले जाता है और मीनम्मा की इच्छा को समझने और उसका सम्मान करने की कोशिश करता है। वह मीनम्मा से यह भी कहता है कि वह उससे प्यार करता है। राहुल तंगबली और उसके गुंडों से कहता है कि वह इस बार लड़ाई के लिए तैयार है। इसके बाद हुई लड़ाई में राहुल गंभीर रूप से घायल हो गया, लेकिन विजय हुआ कि दुर्गेश और तंगाबली की सुधार यह स्वीकार करते हुए कि राहुल जैसे आम आदमी का प्यार उनकी शारीरिक की क्षमता और राजनीति की प्रभाव से बड़ा है। दुर्गेश राहुल को मीना से शादी करने की अनुमति देता है। इसके बाद राहुल एक संदेश देते हैं कि प्रेम कोई क्षेत्रीय या भाषाई बाधाओं को नहीं जानता है और एक मजबूत दिल के साथ आम आदमी क्या हासिल कर सकता है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मयंक और रोहित शेट्टी ने मूल रूप से उन्नीस सौ बिरासी की फिल्म अंगूर के रिदम के लिए शाहरुख खान के साथ टीम बनाने की योजना बनाई थी कि 2011 की ब्लॉकबस्टर की सिंघम के बाद।
शेट्टी ने फिल्म की पटकथा लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी आधा अधूरा छोड़ दिया। chennai express की पटकथा खान के लिए बैकअप के रूप में तैयार थी, क्योंकि अभिनेता के फिल्मांकन की तारीखों को प्राप्त करने में कठिनाई हो रही थी। पटकथा पढ़ने पर खान को यह विचार पसंद आया और अंगूर की रीमेक से पहले ही इसमें अभिनय करने के लिए सहमत हो गए, जिससे अंगूर का रीमेक स्थगित हो गया। शेट्टी ने कहा कि फिल्म रोमांटिक कोण के साथ एक हार्डकोर की वैवाहिक की फिल्म है। कहानी इस आदमी की मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा और यात्रा के दौरान क्या होता है के बारे में है। लगभग अड़सठ मिनट के फुटेज से रिलायंस के द्वारा सीजीआई के साथ बढ़ाया गया था। मीडियावर्क्स की chennai express के शुरुआत में खान चित्रित के लिए बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था। खान की पहले अभिनेता थे जिन्हें स्क्रिप्ट के साथ संपर्क किया गया था और फिल्म के लिए साइन किए जाने वाले पहले मुख्य अभिनेता थे। रोहित शेट्टी ने कहा कि सेंसर के बावजूद खान फिल्म में एक दक्षिण भारतीय की भूमिका नहीं निभाएंगे। मुख्य नायिका का चयन बहुत प्रेस की अटकलों का विषय था। करीना कपूर, असिन और दीपिका पादुकोण के शामिल होने की अफवाह थी। रेडी शेट्टी ने उन अफवाहों का खंडन किया कि जिसमें कहा गया था कि कलाकारों को अप्रैल 2012 में अंतिम रूप दिया जाएगा और इस कि वह इस भूमिका में एक स्थापित अभिनेत्री को लेने जा रहे हैं। अक्टूबर 2012 में यह पुष्टि की गई कि दीपिका पादुकोण को खान के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था और पादुकोण को और खान की शूटिंग दिखाते हुए तस्वीरें जारी की गई। यह पादुकोण की खान के साथ दूसरी फिल्म थी जिसके साथ उन्होंने 2007 के ब्लॉकबस्टर ओम शांति ओम से बॉलीवुड में शुरुआत की थी। महिला दिवस पर रिलीज हुई और इस फिल्म से शुरुआत करते हुए खान चाहते थे कि क्रेडिट्स में उनकी महिला सह कलाकार का नाम ऊपर आए और कहा कि सत्यराज को बॉलीवुड में पदार्पण करते हुए पादुकोण को चरित्र को पिता की भूमिका निभाने के लिए चुना गया था। अभिनेत्री प्रियामणि की जानकारी 2013 में नयनतारा की जगह फिल्म ने एक आइटम नंबर के लिए साइन किया गया था। तमिल सिनेमा के अन्य व्यक्तित्वों के जिनमें दिल्ली गणेश और मोहन रमन की शामिल है, छोटी भूमिकाओं में दिखाई देते हैं।
शुरुआत में इस फिल्म का नाम रेडी स्टेडी पो रखा गया था। हालांकि दक्षिण भारत के साथ जुड़ाव पर जोर देने के लिए फिल्म का नाम बदलकर chennai express रखा गया, जिसका नियोजित शीर्षक की टैगलाइन के रूप में इस्तेमाल किया गया था। केरल का मुन्नार हिल स्टेशन फिल्म की प्रमुख लोकेशंस में से एक है। परियोजना का फिल्मांकन पाँच अक्टूबर 2012 को मुंबई के महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ। न्यूनतम चालक दल के साथ छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में अतिरिक्त की फिल्मांकन किया गया था। मुख्य अभिनेता की चित्र अनाधिकृत के रूप से अक्टूबर 2012 की मध्य जारी किए गए थे। नवंबर 2012 में कलाकार और चालक दल की बाहर की दृश्यों को फिल्माना शुरू करने के लिए गोवा गए। वास्को की डी के गामा रेलवे स्टेशन को कल्याण जंक्शन रेलवे स्टेशन के रूप में चित्रित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। दूधसागर की जलप्रपात के बगल से गुजरने वाली एक ट्रेन में एक रोमांटिक दृश्य भी फिल्माया गया था। दिसंबर 2012 में कुछ दृश्यों को फिल्माने के लिए चालक दल के जकार्ता गया। पंबन की ब्रिज को अन्नई इंदिरा की गांधी ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, जो तमिलनाडु को मंडपम शहर को पंबन द्वीप से जोड़ता है और रामेश्वरम की तेरा रास्ता छोड़ू ना गीत का दृश्य था। जनवरी 2013 में एक शूटिंग ऊटी में होने वाली थी, लेकिन चूंकि खान को लगा कि ऊटी मुंबई से बहुत दूर है, ऊटी से कई स्थानों को वाई में पचगनी की बाहरी के इलाके में कला की निर्देशन की कला की निर्देशन की नरेंद्र रोहिरीकर की द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था कि आवश्यक सेट बनाने में 40 दिन और 15 मिलियन लगे। वाई में फिल्मांकन में मार्च 2013 का पूरा महीना लगा। मुन्नार, केरल में 10 दिवसीय शूटिंग शेड्यूल अप्रैल 2013 की मध्य में शुरू हुआ। दृश्य देवीकुलम की झील की मीसापुलिमला मीसापुलिमला की वागवारा और की कन्नीमाला में फिल्माए गए थे। भारी की वर्षा के कारण फिल्मांकन की कई दिनों तक रुक रहा, जिसके की परिणामस्वरूप शेड्यूल को उसी महीने के अंत तक थोड़ा बढ़ा दिया गया। मुन्नार में एक ही संवाददाता की सम्मेलन आयोजित किया गया था कि मई 2013 में उत्तरी गोवा में दृश्य फिल्माए गए थे। पादुकोण ने 25 मई 2013 को शूटिंग पूरी की। खान ने मई 2013 में अपनी शेष दृश्यों को फिल्माने के लिए रामोजी फिल्म की सिटी हैदराबाद के लिए उड़ान भरी।
फिल्म में कई तमिल संवाद हैं, लेकिन संदर्भ को बनाए रखने के लिए किसी की अपशंसा का उपयोग नहीं किया गया था। रेड चिलीज की एंटरटेनमेंट बैनर के तले गौरी खान की करीम मोरानी की रोनी स्क्रूवाला और सिद्धार्थ राय कपूर की द्वारा chennai express का निर्माण किया गया था। इसे यूटीवी मोशन पिक्चर्स की द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जारी किया गया था। और chennai express के लिए ही chennai express में और कुछ ही थी बाकी है कि स्कोर अमर मोहिली के द्वारा रचा गया था। गीतों की रचना विशाल की शेखर जोड़ी ने की थी और गीत की अमिताभ की भट्टाचार्य के लिए ही और यो यो की हनी की सी के द्वारा लिखे गए थे। गाने की रिकॉर्ड अक्टूबर 2012 के अंत में शुरू हुई। ट्रैक रेडी स्टेडी पो के नवंबर 2012 में तथागत की संगीत के संगीतकारों की द्वारा रिकॉर्ड किया गया था। कई सूत्रों ने कहा कि निर्देशक और अभिनेता की अभिनेता स्कोर से असंतुष्ट थे कि कथित तौर पर निर्देशक को एक अलग संगीत की रचना की योजना बनाने के लिए कहा गया था कि हालांकि संगीतकारों ने इन अफवाहों का खंडन किया कि अप्रैल 2013 की मध्य में गायक एसपी की बालासुब्रमण्यम ने फिल्म के लिए टाइटल ट्रैक रिकॉर्ड किया। पंद्रह साल की अनुपस्थिति के बाद प्लेबैक के लिए बॉलीवुड में अपनी वापसी को चिह्नित किया। उन्होंने कहा कि गीत ने एकजुटता की भावना का जन्म मान्य में बालासुब्रमण्यम के अंशकाती थे, लेकिन फिल्म की सामग्री और मुख्य भूमिका के कारण गाना चुना। गीत एक दो तीन चार get on the dance floor में विश्व की संगीत दिवस पर एक प्रचार की एकल के रूप में जारी किया गया था। सत्ताईस जून 2013 को तितली गाने का वीडियो प्रोमो को जारी किया गया था और 11 जुलाई 2013 को कश्मीर मैं तू कन्याकुमारी का प्रोमो वीडियो जारी किया गया था। 19 जुलाई 2013 को टी सीरीज ने यूट्यूब पर अपने आधिकारिक चैनल पर एक गाना अपलोड किया। हनी सिंह की द्वारा गाया गया फिल्म अभिनेता रजनीकांत के सम्मान में गीत का शीर्षक Lungi dance the live R tribute की 25 था। 25 जुलाई 2013 को तेरा रास्ता मैं छोड़ू ना गीत का एक प्रचार की वीडियो जारी किया गया था। संगीत एल्बम की 1 जुलाई 2013 को लॉन्च किया गया था। फिल्म ने 8 अगस्त 2013 को मल्टीप्लेक्स में 10 से 12 शो के साथ भारत में पूर्वानुमान किया गया था कि chennai express को गैर पारंपरिक ही अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जारी किया जाना था। पेरू में यह भारत की तरह उसी दिन रिलीज होने वाली पहली हिंदी फिल्म थी। chennai express की मोरक्को की जर्मनी, स्विट्जरलैंड की ऑस्ट्रिया, फ्रांस और इजराइल में भी जारी किया गया था। सप्ताहांत के दिनों में से शो के दौरान chennai express के टिकटों की कीमत सामान्य टैरिफ से 40 प्रतिशत अधिक और सप्ताहांत पर 20 प्रतिशत तक बढ़ा दी गई थी। हालांकि यह वृद्धि सभी की मल्टीप्लेक्सों में समान रूप से लागू नहीं की गई थी। यह फिल्म भारत में तीन से पाँच से पचपन स्क्रीनों में, दो से पाँच से पचास की सिनेमाघरों में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सत्तर स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी, जिसमें उत्तरी अमेरिका में एक सौ छियानवे स्क्रीन की यूनाइटेड किंगडम के एक सौ पचहत्तर, मध्य पूर्व की पचपन और ऑस्ट्रेलिया में तीस शामिल है। उस बिंदु तक सबसे व्यापारिक की बॉलीवुड रिलीज है। chennai express का पहला लुक एक जनवरी 2013 को जारी किया गया था। एसपी की बालासुब्रमण्यम के द्वारा किया गया था। इकतीस सेकेंड की शीर्षक ट्रैक टीजर की तेईस मई 2013 को जारी किया गया था। फिल्म का आधिकारिक की ट्रेलर तेरह जून 2013 को मुंबई में एक कार्यक्रम में जारी किया गया था। इसके लॉन्च के दो दिन बाद यूट्यूब पर इसे चार मिलियन से अधिक बार देखा गया। फिल्म में खान और पादुकोण के द्वारा पहने गए परिधानों की नीलामी की गई बिक्री से आए एक दान में दी गई थी। नीलामी फिल्म की रिलीज के दिन के आसपास हुई थी। सिंगबॉक्स की एक स्वीडिश की गेमिंग स्टूडियो के द्वारा विकसित की एक की कराओ कराओके ऐप को दो अगस्त 2013 को एंड्रॉयड और आईओएस आधारित की स्मार्टफोन के लिए लॉन्च किया गया था। खान ने reality television show comedy nights with की कपिल तारक की मेहता का उल्टा चश्मा, मधुबाला एक इश्क का जुनून, डीआईजी सुपर मॉम्स की झलक दिखला जा छह और इंडियन आइडल की जूनियर पर अपनी फिल्म का प्रचार किया। द ज़ाइटगाइस्ट की गूगल के द्वारा साल के अंत में खोजे जाने वाले की सावधानी के पत्रों का संकलन chennai express को भारत में 2013 का सबसे चर्चित विषय बताया गया है। फिल्म के उपग्रह टेलीविजन अधिकार जी नेटवर्क चार सौ अस्सी मिलियन में बेचे गए थे। यह समझौता फिल्म की बॉक्स ऑफिस राजस्व से जुड़ा था। भारतीय अभिनेता में अपनी तरह का पहला सौदा अगर chennai express ने शब्द पर रूप से तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की तो उसके बाद अर्जित प्रत्येक सौ मिलियन के लिए निर्माताओं को अतिरिक्त की बीस मिलियन मिलेंगे। 20 अक्टूबर 2013 को फिल्म का टेलीविज़न प्रीमियर हुआ था और इसे रिकॉर्ड संख्या में दर्शकों के द्वारा देखा गया था, जो कि उच्चतम रेटिंग वाले फिक्शन शो से लगभग दोगुना था। इसने अपने प्रशंसक जी टीवी को उस महीने सामान्य मनोरंजन चैनलों में शीर्ष स्थान पर पहुंचने में मदद की। वंश के अपन ए टाइम की इन मुंबई की दोबारा के साथ chennai express के शुरू में पाकिस्तानी वितरक और प्रदर्शकों के द्वारा छोड़ दिया गया था, क्योंकि चार पाकिस्तानी फिल्में एक ही दिन रिलीज हुई थी। रिलीज की तारीख क्रमशः पंद्रह और नौ अगस्त तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। फिल्मकार के अपने बाईस शेड्यूल के दौरान महाराष्ट्र से शोकग्रस्त की सतारा जिले में ढोम बांध से बहुत अधिक पानी का उपयोग करने के लिए फिल्म की यूनिट मुश्किल में पड़ गई। राज्य के राहत और पुनर्वास के मंत्री पतंगराव की कदम ने समस्या का समाधान किया। ट्विटर और यूट्यूब पर जारी फिल्म के पोस्टर और ट्रेलर की तमिल लोकाचार के चित्रण के लिए कुछ तमिल मीडिया की द्वारा आलोचना की गई थी। उन्होंने कहा कि पादुकोण की अत्यधिक उच्चारण वाले की स्वाद तमिल के बजाय मलयाली की लहजे से मेल खाती है। पादुकोण ने फिल्म का बचाव करते हुए कहा कि यह दक्षिण भारतीय संस्कृति की पैरोडी नहीं करती है और खुद सहित अधिकांश चालक दल दक्षिण भारतीय है। उसने बाद में कहा कि हम अपनी संस्कृति को धोखा क्यों देंगे। इक्कीस जुलाई 2013 को राष्ट्रवादी की राजनीतिक दल महाराष्ट्र की नवनिर्माता सेना की फिल्म की विंग ने फिल्म का प्रीमियर को बाधित करने की धमकी दी। इसने कथित तौर पर चल रही लोकप्रिय मराठी की फिल्म सिनेमाघरों से हटाने के प्रयास किया, जो एक समय में केवल एक फिल्म दिखती है। पार्टी इन खबरों से परेशान थी कि chennai express की वितरकों ने सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में और कुछ मल्टीप्लेक्सों में प्राइम स्टाइल की मांग की थी, जहां सुपरहिट मराठी फिल्म दुनियादारी 2013 उन्नीस जुलाई से लोकप्रिय थी। एक अगस्त 2013 को दोनों फिल्म की निर्देशकों की रोहित की सेठी और संजय की जगहों के राज ठाकरे की ठाकरे नाम की समाधान खोजने के लिए बुलाया। दोनों पक्षों की सुनने के बाद ठाकरे की ठाकरे ने फैसला किया कि फैसला सुनाया कि अगर दुनियादारी को राज्य भर के सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में से नहीं हटाया गया तो मनसे महाराष्ट्र में chennai express की रिलीज पर आपत्ति नहीं जताएगी। chennai express को दस की दस भाषाओं में रिलीज किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार शाहरुख खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है chennai express. तो दोस्तों, अगर आप भी शाहरुख खान की फ़ैन हो और अगर आप chennai express movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। chennai express के सोनू रोहित की सेठी के द्वारा निर्देशित और यूट्यूबी मोशन पिक्चर्स और रेड चिलीज की इंटरटेनमेंट की द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इसमें सहायक भूमिकाओं में निकितिन धीर की सत्यराज कमीनी कौशल और लिंक की टंडन के साथ शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण है। यह फिल्म राहुल मिठाई वाला के इर्द गिर्द घूमती है, जो गलती से इसी नाम की ट्रेन में सवार हो जाता है और एक स्थानीय के डॉन की बेटी के साथ मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा करता है। खान और की बेटी के लिए ही चले जाते हैं। कुछ मान को खान और सेठी के बीच पहला नियोजित सहयोगी अंगूर उन्नीस सौ बिरासी का रीमेक था। इसके बजाय chennai express की स्क्रिप्ट, जिसे शुरू में खान के लिए एक बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था, को चुना गया था कि एक वैवाहिक रोमांस के रूप में आधारित कि इस फिल्म का मूल शीर्षक रेडी स्टेडी पोथा फिल्मांकन अक्टूबर 2012 में महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ और मई 2013 तक पूरा हो गया। फिल्म का एक बड़ा हिस्सा ऊटी में शूट किया गया था, जिसके लिए वाई और रामोजी फिल्म की सिटी में भी सेट बनाए गए थे। chennai express के लिए साउंडट्रैक की विशाल शेखर के द्वारा रचित था, जिसकी पृष्ठभूमि स्कोर अमर मोहिली मोहिली की द्वारा बनाई गई थी। स्वदेश 2004 स्वदेश 2004 की और के बाद खान के साथ अपनी पहली सक्रिय परियोजना को चिह्नित करते हुए यूटीवी मोशन पिक्चर्स की निर्माता और वितरक के रूप में बोर्ड पर आए। chennai express की विदेशी बाजारों में 8 अगस्त 2013 को और एक दिन बाद भारत में नाटकीय रूप से जारी किया गया था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और इसने भारत और विदेशों में बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। घरेलू स्तर पर एक मिलियन का शुद्ध संग्रह करने वाली सबसे तेज फिल्म बन गई। फिल्म ने तीन इडियट्स 2009 को पीछे छोड़ दिया और उस समय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। यह अब तक की इक्कीसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। उनसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में chennai express को सर्वश्रेष्ठ फिल्म की निर्देशन शेट्टी की अभिनेता खान और अभिनेत्री पादुकोण के सहित सात नामांकन प्राप्त हुए। राहुल मिठाई वाला मुंबई में रहने वाला चालीस साल का अनाथ कुंवारा है। आठ साल की उम्र से अपने दादा दादी की द्वारा पाला गया। राहुल के दादा भविष्यभर एक ही व्यापारी है जो व्यापारी के लिए है जो कि अपने ही परे की श्रृंखला के मालिक है। मिशन की भीष्मभर के सौवें जन्मदिन की समारोह से पहले राहुल के दोस्त बॉबी और बामन ने उन्हें गोवा में छुट्टी मनाने के लिए आमंत्रित किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इस बीच उत्सव की पूर्व संध्या पर भीष्मभर की मृत्यु हो जाती है। ठीक उसी समय जब वह क्रिकेट मैच में टीवी पर सचिन की तेंदुलकर को अपने निन्यानवे रन पर आउट होते हुए देखता है। भीष्मभर के अंतिम संस्कार के बाद राहुल की दादी नीतू ने राहुल को बताया कि भीष्मभर की चाहते थे कि उनकी राख को दो भागों में विभाजित किए जाए, एक हिस्सा गंगा के में विसर्जित किया जाए और दूसरा रामेश्वरम में। वह राहुल के साथ राख को रामेश्वरम ले जाने और उन्हें तितर बितर करने के लिए कहती है। अनिच्छा से वह उसके अनुरोध को स्वीकार करता है, लेकिन गांव को यात्रा में शामिल होने के लिए भी उत्सुक है। राहुल बॉबी और बामन की राख को गोवा में फेंकने की योजना है, लेकिन नीतू उसे विदा करने चाहती है, जिससे राहुल के ट्रेन से यात्रा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह कल्याण जंक्शन की स्टेशन पर रास्ते में बॉबी और बामन से मिलने की योजना बनाते हुए chennai express का ही एक टिकट बुक करता है। हालांकि राहुल ने राख लेना भूल जाता है जब और जब वह उन्हें लेने के लिए लौटता है तो ट्रेन लगभग छूट जाती है। जैसे ही राहुल ट्रेन से उतरने की कोशिश करता है, वह एक युवती है उसमें सवार होने के लिए दौड़ता हुआ देखता है। वह चलती ट्रेन में चढ़ने में उसकी और चार अन्य लोगों की मदद करता है, लेकिन ट्रेन उसके उतरने से पहले ही स्टेशन छोड़ देता है। राहुल उस महिला के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है जो हिंदी फिल्म के गानों की पैरोडी की गाकर की शुरुआत करना शुरू करती है और बताती है कि चार आदमी उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल उसे अपना मोबाइल फ़ोन उधार देता है ताकि वह अपने दोस्तों से संपर्क कर सके, लेकिन उसके साथ के लोगों ने उसे पकड़ लिया और ट्रेन से फेंक दिया। राहुल नाराज है, लेकिन कुछ नहीं कहता कि क्योंकि पुरुष की हथियार लेकर चल रहे हैं। राहुल ट्रेवलिंग की टिकट परीक्षा को उनके बारे में बताता है, लेकिन वे इंस्पेक्टर को एक पुल के नीचे नदी में धकेल देते हैं। घबराए हुए राहुल को पता चलता है कि चार आदमी उसके चचेरे भाई हैं और उसका ही पहले ही से ही उसका पहले उसका असली नाम मीनालोचनी की मीनम्मा की अंजगुसुंदरम की है। वह तंगबली के नाम के एक ही बदमाश से जबरन शादी करके भाग रही है। मीनम्मा के पिता दुर्गेश्वर दुर्गेश की अजगुसुंदरम की तमिलनाडु में सथाती की माफिया के एक शक्तिशाली मुखिया है। मीनाम्मा की राहुल को दुर्गेश के पास ले जाते हैं और राहुल को अपनी प्रेमी के रूप में पेश करती है। तंगबली राहुल को एक ही दुर्दयुद्ध की चुनौती देता है, जिसे राहुल अनजाने में तमिल में ज्ञान की कमी के कारण स्वीकार कर लेता है। दर्द की रात राहुल एक स्थानीय की पुलिसकर्मी की शमशेर की मदद से भाग जाता है, लेकिन वह त्रिंकलाई की आतंकवादियों और तस्करों के साथ एक जहाज पर समाप्त हो जाता है। पुलिस बल और आतंकवादियों के बीच एक बंदूक की लड़ाई शुरू होती है। जब पुलिस की अधिकारी की जांच करते हैं और राहुल की हिरासत में लेते हैं तो वह अपनी कहानी बताता है और कोम्बम में वापस आ जाता है। भयभीत और एक बार फिर दुर्गेश के तरांती चलाने वाले गुरुओं से घिरा हुआ राहुल मीनाम्मा को बंधक बनाने का नाटक करता है और दुर्गेश की आदमियों से लड़ते हुए दुर्गेश की कार में उसके साथ भाग जाता है। जब कार टूट जाती तो राहुल और मीनम्मा झगड़ा करते हैं और अलग हो जाते हैं। राहुल न जाने किस रास्ते से जाना है, मीनम्मा के पास लौटता है जो उसे बिंदुआ गांव के ले जाती है। मीनम्मा की ग्रामीणों को बताती है कि वे एक विवाहित जोड़े हैं जिन्होंने सुरक्षा और आराम की आवश्यकता है, जिसे ग्रामीण की सहमत है। मीनम्मा को तब तब पता चलता है कि उसे राहुल से प्यार हो गया है। जब राहुल चुपके से भागने की योजना बनाता है तो वह तर्क देती है कि वह ग्रामीणों के अविश्वास को अर्जित नहीं करना चाहती। तंगबली की राहुल को पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि वह छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रामीण उन्हें फिर से भागने में मदद करते हैं। मीनम्मा की राहुल को भीष्मभर की राख को फैलाने के लिए राजी करती है और उसके साथ रामेश्वरम के लिए ही रामेश्वरम के यात्रा करती है, जहां वे संस्कार पूरा करते हैं। वापस रास्ते में राहुल को पता चलता है कि उसे मीनम्मा से प्यार हो गया और वह उसे नहीं बताता कि वे कहाँ जा रहे हैं। वह मीनम्मा को दुर्गेश के पास वापस ले जाता है और मीनम्मा की इच्छा को समझने और उसका सम्मान करने की कोशिश करता है।
वह मीनाम्मा से यह भी कहता है कि वह उससे प्यार करता है। राहुल तंगबली और उसके गुंडों से कहता है कि वह इस बार लड़ाई के लिए तैयार है। इसके बाद हुई लड़ाई में राहुल गंभीर रूप से घायल हो गया, लेकिन विजय हुआ कि दुर्गुस और तंगाबली की सुधार यह स्वीकार करते हुए कि राहुल जैसे आम आदमी का प्यार उनकी शारीरिक की क्षमता और राजनीति की प्रभाव से बड़ा है। दुर्गुस राहुल को मीना से शादी करने की अनुमति देता है। इसके बाद राहुल एक संदेश देते हैं कि प्रेम कोई क्षेत्रीय या भाषाई बाधाओं को नहीं जानता है और एक मजबूत दिल के साथ आम आदमी क्या हासिल कर सकता है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मयंक और रोहित शेट्टी ने मूल रूप से उन्नीस सौ बिरासी की फिल्म अंगूर के रीमेक के लिए शाहरुख खान के साथ टीम बनाने की योजना बनाई थी कि 2011 की ब्लॉकबस्टर की सिंघम के बाद। शेट्टी ने फिल्म की पटकथा लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी आधा अधूरा छोड़ दिया। chennai express की पटकथा खान के लिए बैकअप के रूप में तैयार थी, क्योंकि अभिनेता के फिल्मांकन की तारीखों को प्राप्त करने में कठिनाई हो रही थी। पटकथा पढ़ने पर खान को यह विचार पसंद आया और अंगूर की रीमेक से पहले ही इसमें अभिनय करने के लिए सहमत हो गए, जिससे अंगूर का रीमेक स्थगित हो गया। शेट्टी ने कहा कि फिल्म रोमांटिक कोण के साथ एक हार्डकोर की वैवाहिक की फिल्म है। कहानी इस आदमी की मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा और यात्रा के दौरान क्या होता है के बारे में है। लगभग अड़सठ मिनट के फुटेज से रिलायंस के द्वारा सीजीआई के साथ बढ़ाया गया था। मीडियावर्क्स की chennai express के शुरुआत में खान चित्रित के लिए बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था। खान की पहले अभिनेता थे जिन्हें स्क्रिप्ट के साथ संपर्क किया गया था और फिल्म के लिए साइन किए जाने वाले पहले मुख्य अभिनेता थे। रोहित शेट्टी ने कहा कि सेंसर के बावजूद खान फिल्म में एक दक्षिण भारतीय की भूमिका नहीं निभाएंगे। मुख्य नायिका का चयन बहुत प्रेस की अटकलों का विषय था। करीना कपूर, असिन और दीपिका पादुकोण के शामिल होने की अफवाह थी। रेडी शेट्टी ने उन अफवाहों का खंडन किया कि जिसमें कहा गया था कि कलाकारों को अप्रैल 2012 में अंतिम रूप दिया जाएगा और इस कि वह इस भूमिका में एक स्थापित अभिनेत्री को लेने जा रहे हैं। अक्टूबर 2012 में यह पुष्टि की गई कि दीपिका पादुकोण को खान के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था और पादुकोण को और खान की शूटिंग दिखाती हुई तस्वीरें जारी की गई। यह पादुकोण की खान के साथ दूसरी फिल्म थी जिसके साथ उन्होंने 2007 के ब्लॉकबस्टर ओम शांति ओम से बॉलीवुड में शुरुआत की थी। महिला दिवस पर रिलीज हुई और इस फिल्म से शुरुआत करते हुए खान चाहते थे कि क्रेडिट्स में उनकी महिला सह-कलाकार का नाम ऊपर आए और कहा कि सत्यराज को बॉलीवुड में पदार्पण करते हुए पादुकोण को चरित्र को पिता की भूमिका निभाने के लिए चुना गया था। अभिनेत्री प्रियामणि की जानकारी 2013 में नयनतारा की जगह फिल्म ने एक आइटम नंबर के लिए साइन किया गया था। तमिल सिनेमा के अन्य व्यक्तित्वों के जिनमें दिल्ली गणेश और मोहन रमन की शामिल है, छोटी भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। शुरुआत में इस फिल्म का नाम रेडी स्टेडी पो रखा गया था। हालांकि दक्षिण भारत के साथ जुड़ाव पर जोर देने के लिए फिल्म का नाम बदलकर chennai express रखा गया, जिसका नियोजित शीर्षक की टैगलाइन के रूप में इस्तेमाल किया गया था। केरल का मुन्नार हिल स्टेशन फिल्म की प्रमुख लोकेशंस में से एक है। परियोजना का फिल्मांकन 5 अक्टूबर 2012 को मुंबई के महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ। न्यूनतम चालक दल के साथ छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में अतिरिक्त की फिल्मांकन किया गया था। मुख्य अभिनेता की चित्र अनाधिकृत के रूप से अक्टूबर 2012 की मध्य जारी किए गए थे। नवंबर 2012 में कलाकार और चालक दल की बाहरी दृश्यों को फिल्माना शुरू करने के लिए गोवा गए। वास्को की डी के गामा रेलवे स्टेशन को कल्याण जंक्शन रेलवे स्टेशन के रूप में चित्रित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। दूधसागर की जलप्रपात के बगल से गुजरने वाली एक ट्रेन में एक रोमांटिक दृश्य भी फिल्माया गया था। दिसंबर 2012 में कुछ दृश्यों को फिल्माने के लिए चालक दल के जकार्ता गया। पंबन की ब्रिज को अन्नई इंदिरा की गांधी ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, जो तमिलनाडु को मंडपम शहर को पंबन द्वीप से जोड़ता है और रामेश्वरम की तेरा रास्ता छोड़ूं ना गीत का दृश्य था। जनवरी 2013 में एक शूटिंग ऊटी में होने वाली थी, लेकिन चूंकि खान को लगा कि ऊटी मुंबई से बहुत दूर है, ऊटी से कई स्थानों को वाई में पचगनी की बाहरी के इलाके में कला की निर्देशन की कला की निर्देशन की नरेंद्र राहुरीकर की द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था कि आवश्यक सेट बनाने में 40 दिन और 15 मिलियन लगे। वाई में फिल्मांकन में मार्च 2013 का पूरा महीना लगा। मुन्नार केरल में 10 दिवसीय शूटिंग शेड्यूल अप्रैल 2013 की मध्य में शुरू हुआ। दृश्य देवीकुलम की झील की मीसापुलिमवा मीसापुलिमला की वागवारा और की कन्नीमाला में फिल्माए गए थे। भारी की वर्षा के कारण फिल्मांकन की कई दिनों तक रुक रहा, जिसके की परिणामस्वरूप शेड्यूल को उसी महीने के अंत तक थोड़ा बढ़ा दिया गया। मुन्नार में एक ही संवाददाता की सम्मेलन आयोजित किया गया था कि मई 2013 में उत्तरी गोवा में दृश्य फिल्माए गए थे। पादुकोण ने 25 मई 2013 को शूटिंग पूरी की। खान ने मई 2013 में अपनी शेष दृश्यों को फिल्माने के लिए रामोजी फिल्म की सिटी हैदराबाद के लिए उड़ान भरी। फिल्म में कई तमिल संवाद हैं, लेकिन संदर्भ को बनाए रखने के लिए किसी की अपशिष्ट का उपयोग नहीं किया गया था। रेड चिलीज़ की एंटरटेनमेंट बैनर के तले गौरी खान की करीम मोरानी की रोनी स्क्रूवाला और सिद्धार्थ राय कपूर की द्वारा chennai express का निर्माण किया गया था। इसे यूटीवी मोशन पिक्चर्स की द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जारी किया गया था। और chennai express के लिए ही chennai express में और कुछ ही थी बाकी है कि स्कोर अमर मोइली के द्वारा रचा गया था। गीतों की रचना विशाल की शेखर जोड़ी ने की थी और गीत की अमिताभ की भट्टाचार्य के लिए ही और यो यो की हनी की सिंह के द्वारा लिखे गए थे। गाने की रिकॉर्ड अक्टूबर 2012 के अंत में शुरू हुई। ट्रैक रेडी स्टेडी पो के नवंबर 2012 में तथाकथित की संगीत के संगीतकारों के द्वारा रिकॉर्ड किया गया था। कई सूत्रों ने कहा कि निर्देशक और अभिनेता की अभिनेता स्कोर से असंतुष्ट थे कि कथित तौर पर निर्देशक को एक अलग संगीत की रचना की योजना बनाने के लिए कहा गया था कि हालांकि संगीतकारों ने इन अफवाहों का खंडन किया कि अप्रैल 2013 की मध्य में गायक एसपी की बालासुब्रह्मण्यम ने फिल्म के लिए टाइटल ट्रैक रिकॉर्ड किया। पंद्रह साल की अनुपस्थिति के बाद प्लेबैक के लिए बॉलीवुड में अपनी वापसी को चिह्नित किया। उन्होंने कहा कि गीत ने एकजुटता की भावना का जन्म मान्य में बालासुब्रह्मण्यम के अंशकाती थे, लेकिन फिल्म की सामग्री और मुख्य भूमिका के कारण गाना चुना। गीत एक दो तीन चार get on the dance floor में विश्व की संगीत दिवस पर एक प्रचार की एकल के रूप में जारी किया गया था। सत्ताईस जून 2013 को तितली गाने का वीडियो प्रेमियों को जारी किया गया था और 11 जुलाई 2013 को कश्मीर मैं तू कन्याकुमारी का प्रोमो वीडियो जारी किया गया था। 19 जुलाई 2013 को टी सीरीज ने यूट्यूब पर अपने आधिकारिक चैनल पर एक गाना अपलोड किया। हनी सिंह की द्वारा गाया गया फिल्म अभिनेता रजनीकांत के सम्मान में गीत का शीर्षक Lungi dance the Thalaivar R tribute की 25 था।
25 जुलाई 2013 को तेरा रास्ता मैं छोड़ू ना गीत का एक प्रचार वीडियो जारी किया गया था। संगीत एल्बम की 1 जुलाई 2013 को लॉन्च किया गया था। फिल्म ने 8 अगस्त 2013 को मल्टीप्लेक्स में 10 से 12 शो के साथ भारत में पूर्वावलोकन किया गया था कि chennai express को गैर पारंपरिक ही अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जारी किया जाना था। पेरू में यह भारत की तरह उसी दिन रिलीज होने वाली पहली हिंदी फिल्म थी। chennai express की मोरक्को की जर्मनी, स्विट्जरलैंड की ऑस्ट्रिया, फ्रांस और इजराइल में भी जारी किया गया था। सप्ताहांत के दिनों में से शो के दौरान chennai express के टिकटों की कीमत सामान्य टैरिफ से 40 प्रतिशत अधिक और सप्ताहांत पर 20 प्रतिशत तक बढ़ा दी गई थी। हालाँकि यह वृद्धि सभी की मल्टीप्लेक्सों में समान रूप से लागू नहीं की गई थी। यह फिल्म भारत में तीन से पाँच से पचपन स्क्रीनों में, दो से पाँच से पचास की सिनेमाघरों में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सत्तर स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी, जिसमें उत्तरी अमेरिका में एक सौ छियानवे स्क्रीन की यूनाइटेड किंगडम के एक सौ पचहत्तर, मध्य पूर्व की पचपन और ऑस्ट्रेलिया में तीस शामिल है। उस बिंदु तक सबसे व्यापारिक की बॉलीवुड रिलीज है। chennai express का पहला लुक एक जनवरी 2013 को जारी किया गया था। एसपी की बालासुब्रमण्यम के द्वारा किया गया था। इकतीस सेकेंड की शीर्षक ट्रैक टीजर की 23 मई 2013 को जारी किया गया था। फिल्म का आधिकारिक की ट्रेलर 13 जून 2013 को मुंबई में एक कार्यक्रम में जारी किया गया था। इसके लॉन्च के दो दिन बाद यूट्यूब पर इसे चार मिलियन से अधिक बार देखा गया। फिल्म में खान और पादुकोण के द्वारा पहने गए परिधानों की नीलामी की गई बिक्री से आए एक दान में दी गई थी। नीलामी फिल्म की रिलीज के दिन के आसपास हुई थी। सिंगबॉक्स की एक स्वीडिश की गेमिंग स्टूडियो के द्वारा विकसित की एक की कराओ कराओके ऐप को दो अगस्त 2013 को एंड्रॉयड और आईओएस आधारित की स्मार्टफ़ोन के लिए लॉन्च किया गया था। खान ने reality television show comedy nights with की कपिल तारक की मेहता का उल्टा चश्मा, मधुबाला एक इश्क का जुनून, डीआईजी सुपर मॉम्स की झलक की दिखला जा छः और इंडियन आइडल के जूनियर पर अपनी फिल्म का प्रचार किया। द ज़ाइटगाइस्ट की गूगल के द्वारा साल के अंत में खोजे जाने वाले की सावधानी के पत्रों का संकलन chennai express को भारत में 2013 का सबसे चर्चित विषय बताया गया है। फिल्म के उपग्रह टेलीविज़न अधिकार जी नेटवर्क चार सौ अस्सी मिलियन में बेचे गए थे। यह समझौता फिल्म की बॉक्स ऑफिस राजस्व से जुड़ा था। भारतीय अभिनेता में अपनी तरह का पहला सौदा अगर chennai express ने।
शुद्ध पर रूप से तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की तो उसके बाद अर्जित प्रत्येक सौ मिलियन के लिए निर्माताओं को अतिरिक्त की बीस मिलियन मिलेंगे। 20 अक्टूबर 2013 को फिल्म का टेलीविज़न प्रीमियर हुआ था और इसे रिकॉर्ड संख्या में दर्शकों के द्वारा देखा गया था, जो कि उच्चतम रेटिंग वाले फिक्शन शो से लगभग दोगुना था। इसने अपने प्रशंसक जी टीवी को उस महीने सामान्य मनोरंजन चैनलों में शीर्ष स्थान पर पहुंचने में मदद की। वंस के अपन ए टाइम की इन मुंबई की दोबारा के साथ chennai express के शुरू में पाकिस्तानी वितरक और प्रदर्शकों के द्वारा छोड़ दिया गया था, क्योंकि चार पाकिस्तानी फिल्में एक ही दिन रिलीज हुई थी। रिलीज की तारीख क्रमशः पंद्रह और नौ अगस्त तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। फिल्मकार के अपने बाईस शेड्यूल के दौरान महाराष्ट्र से शोकग्रस्त की सतारा जिले में ढोम बांध से बहुत अधिक पानी का उपयोग करने के लिए फिल्म की यूनिट मुश्किल में पड़ गई। राज्य के राहत और पुनर्वास के मंत्री पतंगराव की कदम ने समस्या का समाधान किया। ट्विटर और यूट्यूब पर जारी फिल्म के पोस्टर और ट्रेलर की तमिल लोकाचार के चित्रण के लिए कुछ तमिल मीडिया की द्वारा आलोचना की गई थी। उन्होंने कहा कि पादुकोण की अत्यधिक उच्चारण वाले की स्वाद तमिल के बजाय मलयाली की लहजे से मेल खाते हैं। पादुकोण ने फिल्म का बचाव करते हुए कहा कि यह दक्षिण भारतीय संस्कृति की पैरोडी नहीं करती है और खुद सहित अधिकांश चालक दल दक्षिण भारतीय है। उसने बाद में कहा कि हम अपनी संस्कृति को धोखा क्यों देंगे। इक्कीस जुलाई 2013 को राष्ट्रवादी की राजनीतिक दल महाराष्ट्र की नवनिर्माण सेना की फिल्म की विंग ने फिल्म का प्रीमियर को बाधित करने की धमकी दी। इसने कथित तौर पर चल रही लोकप्रिय मराठी की फिल्म सिनेमाघरों से हटाने के प्रयास किया, जो एक समय में केवल एक फिल्म दिखती है। पार्टी इन खबरों से परेशान थी कि chennai express की वितरकों ने सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में और कुछ मल्टीप्लेक्सों में प्राइम स्टाइल की मांग की थी, जहां सुपरहिट मराठी फिल्म दुनियादारी 2013 उन्नीस जुलाई से लोकप्रिय थी। एक अगस्त 2013 को दोनों फिल्म की निर्देशकों की रोहित की सेठी और संजय की जगहों के राज ठाकरे की ठाकरे नाम की समाधान खोजने के लिए बुलाया। दोनों पक्षों की सुनने के बाद ठाकरे की ठाकरे ने फैसला किया कि फैसला सुनाया कि अगर दुनियादारी को राज्य भर के सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में से नहीं हटाया गया तो मनसे महाराष्ट्र में chennai express की रिलीज पर आपत्ति नहीं जताएगी। chennai express को दस की दस भाषाओं में रिलीज किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार शाहरुख खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है chennai express. तो दोस्तों, अगर आप भी शाहरुख खान की फ़ैन हो और अगर आप chennai express movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। chennai express के सोनू रोहित की सेठी के द्वारा निर्देशित और यूट्यूबी मोशन पिक्चर्स और रेड चिलीज की इंटरटेनमेंट की द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है। इसमें सहायक भूमिकाओं में निकितिन धीर की सत्यराज कमीनी कौशल और लिंक की टंडन के साथ शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण है। यह फ़िल्म राहुल मिठाई वाला के इर्द गिर्द घूमती है, जो गलती से इसी नाम की ट्रेन में सवार हो जाता है और एक स्थानीय के डॉन की बेटी के साथ मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा करता है। खान और की बेटी के लिए ही चले जाते हैं। कुछ मान को खान और सेठी के बीच पहला नियोजित सहयोगी अंगूर उन्नीस सौ बिरासी का रीमेक था। इसके बजाय chennai express की स्क्रिप्ट, जिसे शुरू में खान के लिए एक बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था, को चुना गया था कि एक वैवाहिक रोमांस के रूप में आधारित कि इस फ़िल्म का मूल शीर्षक रेडी स्टेडी पोथा फिल्मांकन अक्टूबर 2012 में महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ और मई 2013 तक पूरा हो गया। फ़िल्म का एक बड़ा हिस्सा ऊटी में शूट किया गया था, जिसके लिए वाई और रामोजी फ़िल्म की सिटी में भी सेट बनाए गए थे। chennai express के लिए साउंडट्रैक की विशाल शेखर के द्वारा रचित था, जिसकी पृष्ठभूमि स्कोर अमर मोहिली मोहिली की द्वारा बनाई गई थी। स्वदेश 2004 स्वदेश 2004 की और के बाद खान के साथ अपनी पहली सक्रिय परियोजना को चिह्नित करते हुए यूटीवी मोशन पिक्चर्स की निर्माता और वितरक के रूप में बोर्ड पर आए। chennai express की विदेशी बाजारों में 8 अगस्त 2013 को और एक दिन बाद भारत में नाटकीय रूप से जारी किया गया था। फ़िल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली और इसने भारत और विदेशों में बॉक्स ऑफ़िस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। घरेलू स्तर पर एक मिलियन का शुद्ध संग्रह करने वाली सबसे तेज फ़िल्म बन गई। फ़िल्म ने तीन इडियट्स 2009 को पीछे छोड़ दिया और उस समय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। यह अब तक की इक्कीसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। उनसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में chennai express को सर्वश्रेष्ठ फिल्म की निर्देशन शेट्टी की अभिनेता खान और अभिनेत्री पादुकोण के सहित सात नामांकन प्राप्त हुए। राहुल मिठाई वाला मुंबई में रहने वाला चालीस साल का अनाथ कुंवारा है। आठ साल की उम्र से अपने दादा दादी की द्वारा पाला गया। राहुल के दादा भविष्यभर एक ही व्यापारी है जो व्यापारी के लिए है जो कि अपने ही परे की श्रृंखला के मालिक है। मिशन की विश्वम्भर के सौवें जन्मदिन की समारोह से पहले राहुल के दोस्त बॉबी और बामन ने उन्हें गोवा में छुट्टी मनाने के लिए आमंत्रित किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इस बीच उत्सव की पूर्व संध्या पर विश्वम्भर की मृत्यु हो जाती है। ठीक उसी समय जब वह क्रिकेट मैच में टीवी पर सचिन की तेंदुलकर को अपने निन्यानवे रन पर आउट होते हुए देखता है। भीष्मभर के अंतिम संस्कार के बाद राहुल की दादी नीतू ने राहुल को बताया कि भीष्मभर की चाहते थे कि उनकी राख को दो भागों में विभाजित किए जाए, एक हिस्सा गंगा के में विसर्जित किया जाए और दूसरा रामेश्वरम में। वह राहुल के साथ राख को रामेश्वरम ले जाने और उन्हें तितर बितर करने के लिए कहती है। अनिच्छा से वह उसके अनुरोध को स्वीकार करता है, लेकिन गांव की यात्रा में शामिल होने के लिए भी उत्सुक है। राहुल बॉबी और बामन की राख को गोवा में फेंकने की योजना है, लेकिन नीतू उसे विदा करने चाहती है, जिससे राहुल के ट्रेन से यात्रा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह कल्याण जंक्शन की स्टेशन पर रास्ते में बॉबी और बामन से मिलने की योजना बनाते हुए chennai express का ही एक टिकट बुक करता है। हालांकि राहुल ने राख लेना भूल जाता है जब और जब वह उन्हें लेने के लिए लौटता है तो ट्रेन लगभग छूट जाती है। जैसे ही राहुल ट्रेन से उतरने की कोशिश करता है, वह एक युवती है उसमें सवार होने के लिए दौड़ता हुआ देखता है। वह चलती ट्रेन में चढ़ने में उसकी और चार अन्य लोगों की मदद करता है, लेकिन ट्रेन उसके उतरने से पहले ही स्टेशन छोड़ देता है। राहुल उस महिला के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है जो हिंदी फिल्म के गानों की पैरोडी की गाकर की शुरुआत करना शुरू करती है और बताती है कि चार आदमी उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल उसे अपना मोबाइल फ़ोन उधार देता है ताकि वह अपने दोस्तों से संपर्क कर सके, लेकिन उसके साथ के लोगों ने उसे पकड़ लिया और ट्रेन से फेंक दिया। राहुल नाराज है, लेकिन कुछ नहीं कहता कि क्योंकि पुरुष की हथियार लेकर चल रहे हैं। राहुल ट्रेवलिंग की टिकट परीक्षक को उनके बारे में बताता है, लेकिन वे इंस्पेक्टर को एक पुल के नीचे नदी में धकेल देते हैं। घबराए हुए राहुल को पता चलता है कि चार आदमी उसके चचेरे भाई है और उसका ही पहले ही से ही उसका पहले उसका असली नाम मीनालोचनी की मीनम्मा की अंजगुसुंदरम की है। वह तब बल्ली के नाम के एक ही बदमाश से जबरन शादी करके भाग रही है। मीनम्मा के पिता दुर्गेश्वर दुर्गेश की अजगुसुंदरम की तमिलनाडु में सथाती की माफिया के एक शक्तिशाली मुखिया है। मीनाम्मा की राहुल को दुर्गेश के पास ले जाते हैं और राहुल को अपनी प्रेमी के रूप में पेश करती है। तंगबली राहुल को एक ही दुर्दयुद्ध की चुनौती देता है, जिसे राहुल अनजाने में तमिल में ज्ञान की कमी के कारण स्वीकार कर लेता है। दर्द की रात राहुल एक स्थानीय की पुलिसकर्मी की शमशेर की मदद से भाग जाता है, लेकिन वह त्रिंकलाई की आतंकवादियों और तस्करों के साथ एक जहाज़ पर समाप्त हो जाता है। पुलिस बल और आतंकवादियों के बीच एक बंदूक की लड़ाई शुरू होती है। जब पुलिस की अधिकारी की जांच करते हैं और राहुल की हिरासत में लेते हैं तो वह अपनी कहानी बताता है और कोम्बम में वापस आ जाता है। भयभीत और एक बार फिर दुर्गेश के तरांती चलाने वाले गुरुओं से घिरा हुआ राहुल मीनाम्मा को बंधक बनाने का नाटक करता है और दुर्गेश की आदमियों से लड़ते हुए दुर्गेश की कार में उसके साथ भाग जाता है। जब कार टूट जाती तो राहुल और मीनम्मा झगड़ा करते हैं और अलग हो जाते हैं। राहुल न जाने किस रास्ते से जाना है, मीनम्मा के पास लौटता है जो उसे बिंदुआ गांव के ले जाती है। मीनम्मा की ग्रामीणों को बताती है कि वे एक विवाहित जोड़े हैं जिन्होंने सुरक्षा और आराम की आवश्यकता है, जिसे ग्रामीण की सहमत है। मीनम्मा को तब तब पता चलता है कि उसे राहुल से प्यार हो गया है। जब राहुल चुपके से भागने की योजना बनाता है तो वह तर्क देती है कि वह ग्रामीणों के अविश्वास को अर्जित नहीं करना चाहती। तंगबली की राहुल को पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि वह छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रामीण उन्हें फिर से भागने में मदद करते हैं। मीनम्मा की राहुल को भीष्मभर की राख को फैलाने के लिए राजी करती है और उसके साथ रामेश्वरम के लिए ही रामेश्वरम के यात्रा करती है, जहां वे संस्कार पूरा करते हैं। वापस रास्ते में राहुल को पता चलता है कि उसे मीनम्मा से प्यार हो गया और वह उसे नहीं बताता कि वे कहाँ जा रहे हैं। वह मीनम्मा को दुर्गेश के पास वापस ले जाता है और मीनम्मा की इच्छा को समझने और उसका सम्मान करने की कोशिश करता है।
वह मीनामा से यह भी कहता है कि वह उससे प्यार करता है। राहुल तंगबली और उसके गुंडों से कहता है कि वह इस बार लड़ाई के लिए तैयार है। इसके बाद हुई लड़ाई में राहुल गंभीर रूप से घायल हो गया, लेकिन विजय हुआ कि दुर्गुस और तंगाबली की सुधार यह स्वीकार करते हुए कि राहुल जैसे आम आदमी का प्यार उनकी शारीरिक की क्षमता और राजनीति की प्रभाव से बड़ा है। दुर्गुस राहुल को मीना से शादी करने की अनुमति देता है। इसके बाद राहुल एक संदेश देते हैं कि प्रेम कोई क्षेत्रीय या भाषाई बाधाओं को नहीं जानता है और एक मजबूत दिल के साथ आम आदमी क्या हासिल कर सकता है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मयंक और रोहित शेट्टी ने मूल रूप से उन्नीस सौ बिरासी की फिल्म अंगूर के रीमेक के लिए शाहरुख खान के साथ टीम बनाने की योजना बनाई थी कि 2011 की ब्लॉकबस्टर की सिंघम के बाद शेट्टी ने फिल्म की पटकथा लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी आधा अधूरा छोड़ दिया। chennai Express की पटकथा खान के लिए बैकअप के रूप में तैयार थी, क्योंकि अभिनेता के फिल्मांकन की तारीखों को प्राप्त करने में कठिनाई हो रही थी। पटकथा पढ़ने पर खान को यह विचार पसंद आया और अंगूर की रीमेक से पहले ही इसमें अभिनय करने के लिए सहमत हो गए, जिससे अंगूर का रीमेक स्थगित हो गया। शेट्टी ने कहा कि फिल्म रोमांटिक कोण के साथ एक हार्डकोर की व्यवसायिक की फिल्म है। कहानी इस आदमी की मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा और यात्रा के दौरान क्या होता है के बारे में है। लगभग अड़सठ मिनट के फुटेज से रिलायंस के द्वारा सीजीआई के साथ बढ़ाया गया था। मीडियावर्क्स की chennai express के शुरुआत में खान चित्रित के लिए बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था। खान की पहले अभिनेता थे जिन्हें स्क्रिप्ट के साथ संपर्क किया गया था और फिल्म के लिए साइन किए जाने वाले पहले मुख्य अभिनेता थे। रोहित शेट्टी ने कहा कि सेंसर के बावजूद खान फिल्म में एक दक्षिण भारतीय की भूमिका नहीं निभाएंगे। मुख्य नायिका का चयन बहुत प्रेस की अटकलों का विषय था। करीना कपूर, असिन और दीपिका पादुकोण के शामिल होने की अफवाह थी। रेडी शेट्टी ने उन अफवाहों का खंडन किया कि जिसमें कहा गया था कि कलाकारों को अप्रैल 2012 में अंतिम रूप दिया जाएगा और इस कि वह इस भूमिका में एक स्थापित अभिनेत्री को लेने जा रहे हैं। अक्टूबर 2012 में यह पुष्टि की गई कि दीपिका पादुकोण को खान के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था और पादुकोण को और खान की शूटिंग दिखाती हुई तस्वीरें जारी की गई। यह पादुकोण की खान के साथ दूसरी फिल्म थी जिसके साथ उन्होंने 2007 के ब्लॉकबस्टर ओम शांति ओम से बॉलीवुड में शुरुआत की थी। महिला दिवस पर रिलीज हुई और इस फिल्म से शुरुआत करते हुए खान चाहते थे कि क्रेडिट्स में उनकी महिला सह-कलाकार का नाम ऊपर आए और कहा कि सत्यराज को बॉलीवुड में पदार्पण करते हुए पादुकोण को चरित्र को पिता की भूमिका निभाने के लिए चुना गया था। अभिनेत्री प्रियामणि की जानकारी 2013 में नयनतारा की जगह फिल्म ने एक आइटम नंबर के लिए साइन किया गया था। तमिल सिनेमा के अन्य व्यक्तित्वों के जिनमें दिल्ली गणेश और मोहन रमन की शामिल है, छोटी भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। शुरुआत में इस फिल्म का नाम रेडी स्टेडी पो रखा गया था। हालाँकि दक्षिण भारत के साथ जुड़ाव पर जोर देने के लिए फिल्म का नाम बदलकर chennai express रखा गया, जिसका नियोजित शीर्षक की टैगलाइन के रूप में इस्तेमाल किया गया था। केरल का मुन्नार हिल स्टेशन फिल्म की प्रमुख लोकेशंस में से एक है। परियोजना का फिल्मांकन 5 अक्टूबर 2012 को मुंबई के महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ। न्यूनतम चालक दल के साथ छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में अतिरिक्त की फिल्मांकन किया गया था। मुख्य अभिनेता की चित्र अनाधिकृत के रूप से अक्टूबर 2012 की मध्य जारी किए गए थे। नवंबर 2012 में कलाकार और चालक दल की बाहर की दृश्यों को फिल्माना शुरू करने के लिए गोवा गए। वास्को की डी के गामा रेलवे स्टेशन को कल्याण जंक्शन रेलवे स्टेशन के रूप में चित्रित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। दूधसागर की जलप्रपात के बगल से गुजरने वाली एक ट्रेन में एक रोमांटिक दृश्य भी फिल्माया गया था। दिसंबर 2012 में कुछ दृश्यों को फिल्माने के लिए चालक दल के जकार्ता गया। पंबन की ब्रिज को अन्नई इंदिरा की गांधी ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, जो तमिलनाडु को मंडपम शहर को पंबन द्वीप से जोड़ता है और रामेश्वरम की तेरा रास्ता छोड़ू ना गीत का दृश्य था। जनवरी 2013 में एक शूटिंग ऊटी में होने वाली थी, लेकिन चूँकि खान को लगा कि ऊटी मुंबई से बहुत दूर है, ऊटी से कई स्थानों को वाई में पचगनी की बाहरी के इलाके में कला की निर्देशन की कला की निर्देशन की नरेंद्र राहुरीकर की द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था कि आवश्यक सेट बनाने में 40 दिन और 15 मिलियन लगे। वाई में फिल्मांकन में मार्च 2013 का पूरा महीना लगा। मुन्नार केरल में 10 दिवसीय शूटिंग शेड्यूल अप्रैल 2013 की मध्य में शुरू हुआ। दृश्य देवीकुलम की झील की मीसापुलिमवा मीसापुलिमला की वागवारा और की कन्नीमाला में फिल्माए गए थे। भारी की वर्ष के कारण फिल्मांकन की कई दिनों तक रुक रहा, जिसके की परिणामस्वरूप शेड्यूल को उसी महीने के अंत तक थोड़ा बढ़ा दिया गया। मुन्नार में एक ही संवाददाता की सम्मेलन आयोजित किया गया था कि मई 2013 में उत्तरी गोवा में दृश्य फिल्माए गए थे। पादुकोण ने 25 मई 2013 को शूटिंग पूरी की। खान ने मई 2013 में अपने शेष दृश्यों को फिल्माने के लिए रामोजी फिल्म की सिटी हैदराबाद के लिए उड़ान भरी। फिल्म में कई तमिल संवाद हैं, लेकिन संदर्भ को बनाए रखने के लिए किसी की अपशिष्ट का उपयोग नहीं किया गया था। रेड चैलेंज की एंटरटेनमेंट बैनर के तले गौरी खान की करीम मोरानी की रोनी स्क्रूवाला और सिद्धार्थ राय कपूर की द्वारा chennai express का निर्माण किया गया था। इसे यूटीवी मोशन पिक्चर्स की द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जारी किया गया था। और chennai express के लिए ही chennai express में और कुछ ही थी बाकी है कि स्कोर अमर मोहिली के द्वारा रचा गया था। गीतों की रचना विशाल की शेखर जोड़ी ने की थी और गीत की अमिताभ की भट्टाचार्य के लिए ही और यो यो की हनी की सी के द्वारा लिखे गए थे। गाने की रिकॉर्ड अक्टूबर 2012 के अंत में शुरू हुई। ट्रैक रेडी स्टेडी पो के नवंबर 2012 में तथाकथित की संगीत के संगीतकारों की द्वारा रिकॉर्ड किया गया था। कई सूत्रों ने कहा कि निर्देशक और अभिनेता की अभिनेता स्कोर से असंतुष्ट थे कि कथित तौर पर निर्देशक को एक अलग संगीत की रचना की योजना बनाने के लिए कहा गया था कि हालांकि संगीतकारों ने इन अफवाहों का खंडन किया कि अप्रैल 2013 की मध्य में गायक एसपी की बालासुब्रमण्यम ने फिल्म के लिए टाइटल ट्रैक रिकॉर्ड किया। पंद्रह साल की अनुपस्थिति के बाद प्लेबैक के लिए बॉलीवुड में अपनी वापसी को चिह्नित किया। उन्होंने कहा कि गीत ने एकजुटता की भावना का जन्म मान्य में बालासुब्रमण्यम के अंशकाती थे, लेकिन फिल्म की सामग्री और मुख्य भूमिका के कारण गाना चुना। गीत एक दो तीन चार get on the dance floor में विश्व की संगीत दिवस पर एक प्रचार की एकल के रूप में जारी किया गया था। सत्ताईस जून 2013 को तितली गाने का वीडियो प्रेमियों को जारी किया गया था और 11 जुलाई 2013 को कश्मीर मैं तू कन्याकुमारी का प्रोमो वीडियो जारी किया गया था। 19 जुलाई 2013 को टी सीरीज ने यूट्यूब पर अपने आधिकारिक चैनल पर एक गाना अपलोड किया। हनी सिंह की द्वारा गाया गया फिल्म अभिनेता रजनीकांत के सम्मान में गीत का शीर्षक Lungi dance the Thalaivar R tribute की 25 था।
25 जुलाई 2013 को तेरा रास्ता मैं छोड़ू ना गीत का एक प्रचार वीडियो जारी किया गया था। संगीत एल्बम की 1 जुलाई 2013 को लॉन्च किया गया था। फिल्म ने 8 अगस्त 2013 को मल्टीप्लेक्स में 10 से 12 शो के साथ भारत में पूर्वानुमान किया गया था कि chennai express को गैर पारंपरिक ही अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जारी किया जाना था। पेरू में यह भारत की तरह उसी दिन रिलीज होने वाली पहली हिंदी फिल्म थी। chennai express की मोरक्को की जर्मनी, स्विट्जरलैंड की ऑस्ट्रिया, फ्रांस और इजराइल में भी जारी किया गया था। सप्ताहांत के दिनों में से शो के दौरान chennai express के टिकटों की कीमत सामान्य टैरिफ से 40 प्रतिशत अधिक और सप्ताहांत पर 20 प्रतिशत तक बढ़ा दी गई थी। हालांकि यह वृद्धि सभी की मल्टीप्लेक्सों में समान रूप से लागू नहीं की गई थी। यह फिल्म भारत में तीन से पाँच से पचपन स्क्रीनों में, दो से पाँच से पचास की सिनेमाघरों में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सत्तर स्क्रीनों पर रिलीज हुई थी, जिसमें उत्तरी अमेरिका में एक सौ छियानवे स्क्रीन की यूनाइटेड किंगडम के एक सौ पचहत्तर, मध्य पूर्व की पचपन और ऑस्ट्रेलिया में तीस शामिल है। उस बिंदु तक सबसे व्यापारिक की बॉलीवुड रिलीज है। chennai express का पहला लुक एक जनवरी 2013 को जारी किया गया था। एसपी की बालासुब्रमण्यम के द्वारा किया गया था। इकतीस सेकेंड की शीर्षक ट्रैक टीजर की 23 मई 2013 को जारी किया गया था। फिल्म का आधिकारिक की ट्रेलर 13 जून 2013 को मुंबई में एक कार्यक्रम में जारी किया गया था। इसके लॉन्च के दो दिन बाद यूट्यूब पर इसे चार मिलियन से अधिक बार देखा गया। फिल्म में खान और पादुकोण के द्वारा पहने गए परिधानों की नीलामी की गई बिक्री से आए एक दान में दी गई थी। नीलामी फिल्म की रिलीज के दिन के आसपास हुई थी। सिंगबॉक्स की एक स्वीडिश की गेमिंग स्टूडियो के द्वारा विकसित की एक की कराओ कराओके ऐप को दो अगस्त 2013 को एंड्रॉयड और आईओएस आधारित की स्मार्टफोन के लिए लॉन्च किया गया था। खान ने reality television show comedy nights with की कपिल तारक की मेहता का उल्टा चश्मा, मधुबाला एक इश्क का जुनून, डीआईजी सुपर मॉम्स की झलक दिखला जा छह और इंडियन आइडल की जूनियर पर अपनी फिल्म का प्रचार किया। डज it get east की गूगल के द्वारा साल के अंत में खोजे जाने वाले की सावधानी के पत्रों का संकलन chennai express को भारत में 2013 का सबसे चर्चित विषय बताया गया है। फिल्म के उपग्रह टेलीविजन अधिकार जी नेटवर्क चार सौ अस्सी मिलियन में बेचे गए थे। यह समझौता फिल्म की बॉक्स ऑफिस राजस्व से जुड़ा था। भारतीय अभिनेता में अपनी तरह का पहला सौदा अगर chennai express ने।
शुद्ध पर रूप से तेरह मिलियन से अधिक की कमाई की तो उसके बाद अर्जित प्रत्येक की सौ मिलियन के लिए निर्माताओं को अतिरिक्त की बीस मिलियन मिलेंगे। 20 अक्टूबर 2013 को फिल्म का टेलीविज़न प्रीमियर हुआ था और इसे रिकॉर्ड संख्या में दर्शकों की द्वारा देखा गया था, जो कि उच्चतम रेटिंग वाले फिक्शन शो से लगभग दोगुना था। इसने अपने प्रशंसक जी टीवी को उस महीने सामान्य मनोरंजन चैनलों में शीर्ष स्थान पर पहुंचने में मदद की। वंश के अपन ए टाइम की इन मुंबई की दोबारा के साथ chennai express के शुरू में पाकिस्तानी वितरक और प्रदर्शकों के द्वारा छोड़ दिया गया था, क्योंकि चार पाकिस्तानी फिल्में एक ही दिन रिलीज हुई थी। रिलीज की तारीख क्रमशः पंद्रह और नौ अगस्त तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। फिल्मकार के अपने बाईस शेड्यूल के दौरान महाराष्ट्र से शोकग्रस्त की सतारा जिले में ढोम बांध से बहुत अधिक पानी का उपयोग करने के लिए फिल्म की यूनिट मुश्किल में पड़ गई। राज्य के राहत और पुनर्वास के मंत्री पतंगराव की कदम ने समस्या का समाधान किया। ट्विटर और यूट्यूब पर जारी फिल्म के पोस्टर और ट्रेलर की तमिल लोकाचार के चित्रण के लिए कुछ तमिल मीडिया की द्वारा आलोचना की गई थी। उन्होंने कहा कि पादुकोण की अत्यधिक उच्चारण वाले की स्वाद तमिल के बजाय मलयाली की लहजे से मेल खाते हैं। पादुकोण ने फिल्म का बचाव करते हुए कहा कि यह दक्षिण भारतीय संस्कृति की पैरोडी नहीं करती है और खुद सहित अधिकांश चालक दल दक्षिण भारतीय है। उसने बाद में कहा कि हम अपनी संस्कृति को धोखा क्यों देंगे। इक्कीस जुलाई 2013 को राष्ट्रवादी की राजनीतिक दल महाराष्ट्र की नवनिर्माता सेना की फिल्म की विंग ने फिल्म का प्रीमियर को बाधित करने की धमकी दी। इसने कथित तौर पर चल रही लोकप्रिय मराठी की फिल्म सिनेमाघरों से हटाने के प्रयास किया, जो एक समय में केवल एक फिल्म दिखती है। पार्टी इन खबरों से परेशान थी कि chennai express की वितरकों ने सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में और कुछ मल्टीप्लेक्सों में प्राइम स्टाइल की मांग की थी, जहां सुपरहिट मराठी फिल्म दुनियादारी 2013 उन्नीस जुलाई से लोकप्रिय थी। एक अगस्त 2013 को दोनों फिल्म की निर्देशकों की रोहित की सेठी और संजय की जगहों के राज ठाकरे की ठाकरे नाम की समाधान खोजने के लिए बुलाया। दोनों पक्षों की सुनने के बाद ठाकरे की ठाकरे ने फैसला किया कि फैसला सुनाया कि अगर दुनियादारी को राज्य भर के सिंगल स्क्रीन की सिनेमाघरों में से नहीं हटाया गया तो मनसे महाराष्ट्र में chennai express की रिलीज पर आपत्ति नहीं जताएगी। chennai express को दस की दस भाषाओं में रिलीज किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार शाहरुख खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है chennai express. तो दोस्तों, अगर आप भी शाहरुख खान की फ़ैन हो और अगर आप chennai express movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। chennai express के सोनू रोहित की सेठी के द्वारा निर्देशित और यूट्यूबी मोशन पिक्चर्स और रेड चिलीज की इंटरटेनमेंट की द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इसमें सहायक भूमिकाओं में निकितिन धीर की सत्यराज कमीनी कौशल और लिंक की टंडन के साथ शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण है। यह फिल्म राहुल मिठाई वाला के इर्द गिर्द घूमती है, जो गलती से इसी नाम की ट्रेन में सवार हो जाता है और एक स्थानीय के डॉन की बेटी के साथ मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा करता है। खान और की बेटी के लिए ही चले जाते हैं। कुछ मान को खान और सेठी के बीच पहला नियोजित सहयोगी अंगूर उन्नीस सौ बिरासी का रीमेक था। इसके बजाय chennai express की स्क्रिप्ट, जिसे शुरू में खान के लिए एक बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था, को चुना गया था कि एक वैवाहिक रोमांस के रूप में आधारित कि इस फिल्म का मूल शीर्षक रेडी स्टेडी पोथा फिल्मांकन अक्टूबर 2012 में महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ और मई 2013 तक पूरा हो गया। फिल्म का एक बड़ा हिस्सा ऊटी में शूट किया गया था, जिसके लिए वाई और रामोजी फिल्म की सिटी में भी सेट बनाए गए थे। chennai express के लिए साउंडट्रैक की विशाल शेखर के द्वारा रचित था, जिसकी पृष्ठभूमि स्कोर अमर मोहिली मोहिली की द्वारा बनाई गई थी। स्वदेश 2004 स्वदेश 2004 की और के बाद खान के साथ अपनी पहली सक्रिय परियोजना को चिह्नित करते हुए यूटीवी मोशन पिक्चर्स की निर्माता और वितरक के रूप में बोर्ड पर आए। chennai express की विदेशी बाजारों में 8 अगस्त 2013 को और एक दिन बाद भारत में नाटकीय रूप से जारी किया गया था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली और इसने भारत और विदेशों में बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। घरेलू स्तर पर एक मिलियन का शुद्ध संग्रह करने वाली सबसे तेज फिल्म बन गई। फिल्म ने तीन इडियट्स 2009 को पीछे छोड़ दिया और उस समय दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। यह अब तक की इक्कीसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। उनसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में chennai express को सर्वश्रेष्ठ फिल्म की निर्देशन शेट्टी की अभिनेता खान और अभिनेत्री पादुकोण के सहित सात नामांकन प्राप्त हुए। राहुल मिठाई वाला मुंबई में रहने वाला चालीस साल का अनाथ कुंवारा है। आठ साल की उम्र से अपने दादा दादी की द्वारा पाला गया। राहुल के दादा भविष्यभर एक ही व्यापारी है जो व्यापारी के लिए है जो कि अपने ही परे की श्रृंखला के मालिक है। मिशन की भीष्मभर के सौवें जन्मदिन की समारोह से पहले राहुल के दोस्त बॉबी और बामन ने उन्हें गोवा में छुट्टी मनाने के लिए आमंत्रित किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया कि इस बीच उत्सव की पूर्व संध्या पर भीष्मभर की मृत्यु हो जाती है। ठीक उसी समय जब वह क्रिकेट मैच में टीवी पर सचिन की तेंदुलकर को अपने निन्यानवे रन पर आउट होते हुए देखता है। भीष्मभर के अंतिम संस्कार के बाद राहुल की दादी नीतू ने राहुल को बताया कि भीष्मभर की चाहते थे कि उनकी राख को दो भागों में विभाजित किए जाए, एक हिस्सा गंगा के में विसर्जित किया जाए और दूसरा रामेश्वरम में। वह राहुल के साथ राख को रामेश्वरम ले जाने और उन्हें तितर बितर करने के लिए कहती है। अनिच्छा से वह उसके अनुरोध को स्वीकार करता है, लेकिन गांव को यात्रा में शामिल होने के लिए भी उत्सुक है। राहुल बॉबी और बामन की राख को गोवा में फेंकने की योजना है, लेकिन नीतू उसे विदा करने चाहती है, जिससे राहुल के ट्रेन से यात्रा करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह कल्याण जंक्शन की स्टेशन पर रास्ते में बॉबी और बामन से मिलने की योजना बनाते हुए chennai express का ही एक टिकट बुक करता है। हालांकि राहुल ने राख लेना भूल जाता है जब और जब वह उन्हें लेने के लिए लौटता है तो ट्रेन लगभग छूट जाती है। जैसे ही राहुल ट्रेन से उतरने की कोशिश करता है, वह एक युवती है उसमें सवार होने के लिए दौड़ता हुआ देखता है। वह चलती ट्रेन में चढ़ने में उसकी और चार अन्य लोगों की मदद करता है, लेकिन ट्रेन उसके उतरने से पहले ही स्टेशन छोड़ देता है। राहुल उस महिला के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है जो हिंदी फिल्म के गानों की पैरोडी की गाकर की शुरुआत करना शुरू करती है और बताती है कि चार आदमी उसका अपहरण करने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल उसे अपना मोबाइल फ़ोन उधार देता है ताकि वह अपने दोस्तों से संपर्क कर सके, लेकिन उसके साथ के लोगों ने उसे पकड़ लिया और ट्रेन से फेंक दिया। राहुल नाराज है, लेकिन कुछ नहीं कहता कि क्योंकि पुरुष की हथियार लेकर चल रहे हैं। राहुल ट्रेवलिंग की टिकट परीक्षक को उनके बारे में बताता है, लेकिन वे इंस्पेक्टर को एक पुल के नीचे नदी में धकेल देते हैं। घबराए हुए राहुल को पता चलता है कि चार आदमी उसके चचेरे भाई है और उसका ही पहले ही से ही उसका पहले उसका असली नाम मीनालोचनी की मीनम्मा की अंजगुसुंदरम की है। वह तंगबली के नाम के एक ही बदमाश से जबरन शादी करके भाग रही है। मीनम्मा के पिता दुर्गेश्वर दुर्गेश की अजगुसुंदरम की तमिलनाडु में सथाती की माफिया के एक शक्तिशाली मुखिया है। मीनाम्मा की राहुल को दुर्गेश के पास ले जाते हैं और राहुल को अपनी प्रेमी के रूप में पेश करती है। तंगबली राहुल को एक ही दुर्दयुद्ध की चुनौती देता है, जिसे राहुल अनजाने में तमिल में ज्ञान की कमी के कारण स्वीकार कर लेता है। दर्द की रात राहुल एक स्थानीय की पुलिसकर्मी की शमशेर की मदद से भाग जाता है, लेकिन वह त्रिंकलाई की आतंकवादियों और तस्करों के साथ एक जहाज पर समाप्त हो जाता है। पुलिस बल और आतंकवादियों के बीच एक बंदूक की लड़ाई शुरू होती है। जब पुलिस की अधिकारी की जांच करते हैं और राहुल की हिरासत में लेते हैं तो वह अपनी कहानी बताता है और कोम्बम में वापस आ जाता है। भयभीत और एक बार फिर दुर्गेश के तरांती चलाने वाले गुरुओं से घिरा हुआ राहुल मीनाम्मा को बंधक बनाने का नाटक करता है और दुर्गेश की आदमियों से लड़ते हुए दुर्गेश की कार में उसके साथ भाग जाता है। जब कार टूट जाती तो राहुल और मीनम्मा झगड़ा करते हैं और अलग हो जाते हैं। राहुल न जाने किस रास्ते से जाना है, मीनम्मा के पास लौटता है जो उसे बिंदुआ गांव के ले जाती है। मीनम्मा की ग्रामीणों को बताती है कि वे एक विवाहित जोड़े हैं जिन्होंने सुरक्षा और आराम की आवश्यकता है, जिसे ग्रामीण की सहमत है। मीनम्मा को तब तब पता चलता है कि उसे राहुल से प्यार हो गया है। जब राहुल चुपके से भागने की योजना बनाता है तो वह तर्क देती है कि वह ग्रामीणों के अविश्वास को अर्जित नहीं करना चाहती। तंगबली की राहुल को पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि वह छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रामीण उन्हें फिर से भागने में मदद करते हैं। मीनम्मा की राहुल को भीष्मभर की राख को फैलाने के लिए राजी करती है और उसके साथ रामेश्वरम के लिए ही रामेश्वरम के यात्रा करती है, जहां वे संस्कार पूरा करते हैं। वापस रास्ते में राहुल को पता चलता है कि उसे मीनाम्मा से प्यार हो गया और वह उसे नहीं बताता कि वे कहाँ जा रहे हैं। वह मीनाम्मा को दुर्गेश के पास वापस ले जाता है और मीनाम्मा की इच्छा को समझने और उसका सम्मान करने की कोशिश करता है। वह मीनाम्मा से यह भी कहता है कि वह उससे प्यार करता है। राहुल तंगबली और उसके गुंडों से कहता है कि वह इस बार लड़ाई के लिए तैयार है। इसके बाद हुई लड़ाई में राहुल गंभीर रूप से घायल हो गया, लेकिन विजय हुआ कि दुर्गेश और तंगाबली की सुधार यह स्वीकार करते हुए कि राहुल जैसे आम आदमी का प्यार उनकी शारीरिक की क्षमता और राजनीति की प्रभाव से बड़ा है। दुर्गेश राहुल को मीना से शादी करने की अनुमति देता है। इसके बाद राहुल एक संदेश देते हैं कि प्रेम कोई क्षेत्रीय या भाषाई बाधाओं को नहीं जानता है और एक मजबूत दिल के साथ आम आदमी क्या हासिल कर सकता है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मयंक और रोहित शेट्टी ने मूल रूप से उन्नीस सौ बिरासी की फिल्म अंगूर के रीमेक के लिए शाहरुख खान के साथ टीम बनाने की योजना बनाई थी कि 2011 की ब्लॉकबस्टर की सिंघम के बाद। शेट्टी ने फिल्म की पटकथा लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी आधा अधूरा छोड़ दिया। chennai express की पटकथा खान के लिए बैकअप के रूप में तैयार थी, क्योंकि अभिनेता के फिल्मांकन की तारीखों को प्राप्त करने में कठिनाई हो रही थी। पटकथा पढ़ने पर खान को यह विचार पसंद आया और अंगूर की रीमेक से पहले ही इसमें अभिनय करने के लिए सहमत हो गए, जिससे अंगूर का रीमेक स्थगित हो गया। शेट्टी ने कहा कि फिल्म रोमांटिक कोण के साथ एक हार्डकोर की व्यवसायिक की फिल्म है। कहानी इस आदमी की मुंबई से रामेश्वरम की यात्रा और यात्रा के दौरान क्या होता है के बारे में है। लगभग अड़सठ मिनट के फुटेज से रिलायंस के द्वारा सीजीआई के साथ बढ़ाया गया था। मीडियावर्क्स की chennai express के शुरुआत में खान चित्रित के लिए बैकअप की प्रोजेक्ट के रूप में लिखा गया था। खान की पहले अभिनेता थे जिन्हें स्क्रिप्ट के साथ संपर्क किया गया था और फिल्म के लिए साइन किए जाने वाले पहले मुख्य अभिनेता थे। रोहित शेट्टी ने कहा कि सेंसर के बावजूद खान फिल्म में एक दक्षिण भारतीय की भूमिका नहीं निभाएंगे। मुख्य नायिका का चयन बहुत प्रेस की अटकलों का विषय था। करीना कपूर, असिन और दीपिका पादुकोण के शामिल होने की अफवाह थी। रेडी शेट्टी ने उन अफवाहों का खंडन किया कि जिसमें कहा गया था कि कलाकारों को अप्रैल 2012 में अंतिम रूप दिया जाएगा और इस कि वह इस भूमिका में एक स्थापित अभिनेत्री को लेने जा रहे हैं।
अक्टूबर 2012 में यह पुष्टि की गई कि दीपिका पादुकोण को खान के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था और पादुकोण को और खान की शूटिंग दिखाते हुए तस्वीरें जारी की गई। यह पादुकोण की खान के साथ दूसरी फिल्म थी जिसके साथ उन्होंने 2007 के ब्लॉकबस्टर ओम शांति ओम से बॉलीवुड में शुरुआत की थी। महिला दिवस पर रिलीज हुई और इस फिल्म से शुरुआत करते हुए खान चाहते थे कि क्रेडिट्स में उनकी महिला सह कलाकार का नाम ऊपर आए और कहा कि सत्यराज को बॉलीवुड में पदार्पण करते हुए पादुकोण को चरित्र को पिता की भूमिका निभाने के लिए चुना गया था। अभिनेत्री प्रियामणि की जानकारी 2013 में नयनतारा की जगह फिल्म ने एक आइटम नंबर के लिए साइन किया गया था। तमिल सिनेमा के अन्य व्यक्तित्वों के जिनमें दिल्ली गणेश और मोहन रमन की शामिल है, छोटी भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। शुरुआत में इस फिल्म का नाम रेडी स्टेडी पो रखा गया था। हालांकि दक्षिण भारत के साथ जुड़ाव पर जोर देने के लिए फिल्म का नाम बदलकर chennai express रखा गया, जिसका नियोजित शीर्षक की टैगलाइन के रूप में इस्तेमाल किया गया था। केरल का मुन्नार हिल स्टेशन फिल्म की प्रमुख लोकेशंस में से एक है। परियोजना का फिल्मांकन 5 अक्टूबर 2012 को मुंबई के महबूब स्टूडियो में शुरू हुआ। न्यूनतम चालक दल के साथ छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में अतिरिक्त की फिल्मांकन किया गया था। मुख्य अभिनेता की चित्र अनाधिकृत के रूप से अक्टूबर 2012 की मध्य जारी किए गए थे। नवंबर 2012 में कलाकार और चालक दल की वहां की दृश्यों को फिल्माना शुरू करने के लिए गोवा गए। वास्को की डी के गामा रेलवे स्टेशन को कल्याण जंक्शन रेलवे स्टेशन के रूप में चित्रित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। दूधसागर की जलप्रपात के बगल से गुजरने वाली एक ट्रेन में एक रोमांटिक दृश्य भी फिल्माया गया था। दिसंबर 2012 में कुछ दृश्यों को फिल्माने के लिए चालक दल के जकार्ता गया। पंबन की ब्रिज को अन्नई इंदिरा की गांधी ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, जो तमिलनाडु को मंडपम शहर को पंबन द्वीप से जोड़ता है और रामेश्वरम की तेरा रास्ता छोड़ू ना गीत का दृश्य था। जनवरी 2013 में एक शूटिंग ऊटी में होने वाली थी, लेकिन चूंकि खान को लगा कि ऊटी मुंबई से बहुत दूर है, ऊटी से कई स्थानों को वायु में पचगनी की बाहरी के इलाके में कला की निर्देशन की कला की निर्देशन की नरेंद्र रोहिरीकर की द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था कि आवश्यक सेट बनाने में 40 दिन और 15 मिलियन लगे। वाई में फिल्मांकन में मार्च 2013 का पूरा महीना लगा। मुन्नार, केरल में 10 दिवसीय शूटिंग शेड्यूल अप्रैल 2013 की मध्य में शुरू हुआ। दृश्य देवीकुलम की झील की मीसापुलिमला की वागवारा और की कन्नीमाला में फिल्माए गए थे। भारी की वर्षा के कारण फिल्मांकन की कई दिनों तक रुक रहा, जिसके की परिणामस्वरूप शेड्यूल को उसी महीने के अंत तक थोड़ा बढ़ा दिया गया। मुन्नार में एक ही संवाददाता की सम्मेलन आयोजित किया गया था कि मई 2013 में उत्तरी गोवा में दृश्य फिल्माए गए थे। पादुकोण ने 25 मई 2013 को शूटिंग पूरी की। खान ने मई 2013 में अपनी शेष दृश्यों को फिल्माने के लिए रामोजी फिल्म की सिटी हैदराबाद के लिए उड़ान भरी। फिल्म में कई।